नमस्कार, उम्मीद करता हूँ सभी बेहतर हैं, ठीक है। तो जिन लोगों ने सुपर मॉक्स नहीं दिया है वो अभी भी टाइम है, दे सकते हैं, बिकॉज तेरह फरवरी है, अभी आपके exam में पंद्रह दिन से ज़्यादा बाकी हैं, कुछ मॉक लगा के ही जाने हैं आपको, ठीक है। सो एक शिफ्ट बाकी था और वो शिफ्ट है आपका 13th December. एक शिफ्ट नहीं होगा ना, चार पेपर बाकी हैं क्या अरविंद? एक ही पेपर है ये, तो ये 13 दिसंबर का कोई पेपर है, शायद आखिरी पेपर है जो हम लोग करने जा रहे हैं आज, ठीक है। तो विल डिस्कस इट. बाकी हमारा टेलीग्राम ग्रुप और चैनल फॉलो कर लेना, ठीक है।
इसका शिफ्ट वन है, एक शिफ्ट टू है।
शिफ्ट टू भी है, है ना, तो अभी पूरा करेंगे जो भी होगा। ऑलराइट, सो चलिए शुरुआत करेंगे और अब questions को डिस्कस करेंगे फटाफट फटाफट। देखते हैं कौन से questions हमारे सामने आने वाले हैं। तो देखिए क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ है कि जो इंटरनल लेंथ है एक रूम की वो दो गुनी है चौड़ाई की और तीन गुनी है ऊंचाई की। बताना है कि जो टोटल कॉस्ट है पेंटिंग का, it's four walls at the rate of rupees point two five per metre square. Sorry, ये रुपीज़ के बाद ये डॉट मतलब रुपीज़ ही होगा, पच्चीस है ये। वैसे भी डेसिमल की ज़्यादा चिंता हमें करनी नहीं है, ऑप्शंस में नंबर और डिजिट सेम है। सो, वो कहाँ कह रहा है रुपीज़ थर्टी सिक्स हंड्रेड, तो आर एस के बाद डॉट है वो मतलब पच्चीस रुपये है, है ना। तो कह रहा है what is the cost of laying a carpet on the floor at certain rate. ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं, सॉल्व करते हैं फटाफट। देखो पहली बात तो L B H, length breadth और हाइट का रेशियो आपको क्विकली लिखना पड़ेगा। लेंथ दिया है दो गुना ब्रेड्थ का और तीन गुना हाइट का, तो अगर हाइट मैंने मान लिया लेट से टू, ठीक है, तो ये हो गया सिक्स। मैं इसको लेंथ को सिक्स इसलिए मान रहा हूँ बिकॉज ये दो गुना भी किसी का है, तीन गुना भी किसी का है, तो लेंथ को आप सिक्स मान लो, हाइट टू हो जाएगी और ब्रेड्थ आपका थ्री हो जाएगा। जैसे ही ये वैल्यू आपकी निकल के आ गई लेंथ ब्रेड्थ हाइट, अब मैं क्या करूंगा, वो बात कर रहा है चार वॉल्स को पेंट करना है, तो वॉल कैसे बनेगा आप जरा बताओ। अगर मैं वॉल का एरिया लिखना चाहूं तो वॉल का एरिया मुझे मिलेगा ऐसे, आपको B प्लस एच, देखो L plus B into H, ये करने से वॉल का एरिया मिल जाएगा। अगर आप किसी भी रूम के वॉल को देखोगे ना तो लेंथ ब्रेड्थ से क्या मिलता है, फ्लोर और रूफ, उसको हमें फोकस नहीं करना है। लेंथ और हाइट से मिलेगा दो आमने सामने, और आपका ब्रेड्थ और हाइट से मिलेगा दो आमने सामने, ये एरिया हो जाएगा। इसकी कैलकुलेशन करनी है और ये आपको दिया हुआ है कि जो रेट है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड है, टोटल कॉस्ट जो लगी वो थर्टी सिक्स हंड्रेड की लगी, और जो ये रेट है ये पच्चीस पर मीटर स्क्वायर है, तो ये एरिया हो जाएगा and this is equal to this जो मैंने आपके सामने लिखा है। अब ये सारी वैल्यू यहाँ पर आप रख दो। एल की वैल्यू आप मान लो सिक्स एक्स, ये हो गया आपका थ्री एक्स, ये हो गया आपका टू एक्स, तो ये आपका हो गया कितना, एल प्लस बी आपका हो गया नाइन एक्स, और ये एच कितना हो गया आपका, ये हो गया टू एक्स। तो इसेंशियली अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पर तो ये आपका हो गया एटीन एक्स, टू हो जाएगा, और एच की वैल्यू, सॉरी एच की वैल्यू भी रख दो, एच की वैल्यू मैंने रख दी। आपको ये निकालना है इसेंशियली कि जो अभी मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं, ये आप समझना है आपको कि मैं किस चीज़ की कैलकुलेशन कर रहा हूं कि टोटल जो कॉस्ट है वो पेंटिंग की दी हुई है, तो मतलब मुझे टोटल एरिया दिया हुआ है, मैं एक्स की वैल्यू निकाल सकता हूं यहां से, ठीक है, या एक्स स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकता हूं, वही निकाल रहा हूं मैं। तो कुल मिला के मेरे पास कितना हो गया, थर्टी सिक्स एक्स स्क्वायर, बहुत ध्यान से देखना, is equal to thirty six hundred upon twenty five. X square की वैल्यू कितनी आ गई, चार आ गई कि नहीं यार, बहुत क्लियर है यहां से। If you divide x square is equal to four. अब मुझे एक्स स्क्वायर मालूम चल गया, पूछ क्या रहा है कि एक कारपेट मुझे ले करना है, उसका रेट दिया हुआ है, फ्लोर पे ले करना है 90.5 पर मीटर स्क्वायर। आप कहोगे फ्लोर का एरिया क्या होगा, फ्लोर बनता है एल और बी से, तो फ्लोर का एरिया हो गया छह तिरिक अट्ठारह एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर की वैल्यू आपको क्या दी हुई है, फोर, तो ये हो गया अट्ठारह इंटू चार, और जो रेट है वो 90.25 है, 90.5 है, तो ऐसे लिख दो। अब क्विकली आपको सॉल्व करना है इसका। अगर आप प्रोडक्ट निकालते हो तो आपको क्या मिलेगा जरा बताओ, 362, और इसको आपको 18 से मल्टीप्लाई करना है। Then you have to find what is the answer. अगर आप यहीं से देखोगे तो यूनिट डिजिट सिक्स आएगी, तो आंसर क्या बनेगा आपका, ए, राइट। आप अगर मल्टीप्लाई करना चाहते हो तो आप मल्टीप्लाई भी कर सकते हो, कोई चैलेंज नहीं है। आप कहोगे ये बनेगा चौवन सौ plus one zero eight, sorry one thousand eighty, चौवन सौ मिला one thousand eighty plus thirty six, इसको अगर आप तीनों को जोड़ोगे तो आपको क्या मिल रहा है, six five one six. Exact calculation की नीड नहीं है क्योंकि यहाँ यूनिट डिजिट से काम बन जाएगा। बट देखिए इस क्वेश्चन में क्या क्या स्टेप्स हैं वो इंपॉर्टेंट है, डबल स्टेप्स हैं। पहली इंफॉर्मेशन से you will get x square, ratio पता है ना, बट ये एक्स से आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली ये कितनी वैल्यू है। So you get x square from this, और ये एक्स स्क्वायर का इस्तेमाल मुझे यहां करना पड़ रहा है, करना पड़ रहा है कि नहीं, yes, and that is how you get the answer. ठीक है, पढ़ें आगे। यस, देखिए ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एक आर्टिकल है उसको आपने सेल किया एक सौ पंद्रह रुपए में, तो जो गेन है वो बीस परसेंट ज्यादा है than the loss incurred on selling it for that much amount. बताना है आर्टिकल को अगर एक सौ तीस दशमलव अस्सी में बेचा गया है तो प्रॉफिट परसेंटेज क्या है। बहुत सीधा सवाल है। देखो यहाँ पर कहानी क्या है, कहानी आपको ये समझनी है कि एक बार इसको एक सौ पंद्रह में बेचा गया, एक बार इस वैल्यू को आपने एक सौ चार में बेचा, तो क्या कह रहा है कि यहां पर जो आपको लॉस हो रहा है, यहां जो प्रॉफिट हो रहा है ये इसका बीस परसेंट ज्यादा है। मतलब अगर मैं लॉस को फाइव मान लूं तो यहां पर जो प्रॉफिट होगा वो कितना होगा, सिक्स होगा कि नहीं, ये बीस परसेंट ज्यादा है कि नहीं। तो मैं यही कह रहा हूं कि इफ दिस इज सीपी, जो लॉस हो रहा है फाइव का, जो लॉस हो रहा है फाइव का, अगर ये फाइव का लॉस है तो सिक्स का मुनाफा है। जैसे ही आपने ये लिखा, आपने कहा इनके बीच का जो गैप है वो कितना है, चार से लेके पंद्रह तक, आपको कहोगे ग्यारह का ही गैप है, और ये फाइव रेशियो सिक्स में अगर आपने डिवाइड किया तो लॉस की वैल्यू कितनी हो गई फाइव, और ये वैल्यू सिक्स ही आ गई क्योंकि ये इलेवन है तो वन ही मल्टीप्लायर हो गया। अब आपको यहाँ से सीपी पता चल गया कि सीपी आपका है एक सौ नौ।
अब अगर मेरा सीपी 109 है और आप कह रहे हो उसको आप बेच रहे हो 130.80 में, तो 21.8 का मुनाफा होगा और 21.8 का मुनाफा 109 के रेस्पेक्ट में साफ साफ दिख रहा है कि 20% है। जिसका 10% है 10.9, उसका डबल है 20%, जो कि आंसर आपको दिया हुआ है डी। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? बहुत ही आसान सवाल है, इसमें कोई चैलेंज नहीं है, right. That is the answer. Simple है और आसान है, बस आपको ये चीज़ आइडेंटिफाई करनी है क्विकली ताकि आप जल्दी सॉल्व कर लोगे कि लॉस और प्रॉफिट फाइव रेशियो सिक्स में है और हम यहाँ क्विकली निकाल सकते हैं सीपी, और सीपी निकालने के बाद सीधा हमारा आंसर आ जाएगा। ऑलराइट, ओके। अब ये क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है क्लास है उसमें कितने स्टूडेंट हैं, चौवन, फिफ्टी फोर स्टूडेंट हैं, thirty three one by three percent जो स्टूडेंट हैं वो बॉयज़ हैं और बाकी गर्ल्स हैं। जो एवरेज स्कोर है मैथमेटिक्स का बॉयज़ का वो फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है लड़कियों से, तो बताना है जो एवरेज स्कोर स्टूडेंट का है अगर वो सेवेंटी है then what is the average score of boys. तो क्या सिनेरियो है जरा इसको समझो। अगर बॉयज़ और गर्ल्स में बॉयज़ thirty three one by three है तो बॉयज़ वन आउट ऑफ थ्री है, तो गर्ल्स कितनी है रिमेनिंग पार्ट्स टू, तो वन रेशियो टू तो रेशियो हो गया। अब सिंपल सी बात कर रहा है कि यहाँ पर आपको जो एवरेज स्कोर मिल रहा है बॉय का वो फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है गर्ल्स से, तो अगर गर्ल्स का एवरेज स्कोर एक्स है तो ये वन पॉइंट फाइव एक्स है, सिंपल। अब कह रहा है कि जो एवरेज स्कोर सारे स्टूडेंट्स का है वो सेवेंटी है, तो वेटेड एवरेज लगाओगे तो one into one point five x बनेगा one point five x plus two x divided by total parts three, ये वैल्यू आपकी किसके बराबर हो गई, सत्तर के बराबर हो गई। अब आपको यहाँ से पहले एक्स निकालना पड़ेगा, तो ये कितना हो गया three point five x, x की वैल्यू यहाँ से सॉल्व करोगे तो कितनी आ रही है, साठ आ रही है। ये थ्री पॉइंट फाइव हुआ तो ये ट्वेंटी हुआ, ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी हो गया। एक्स अगर सिक्सटी हो गया तो क्या पूछा है एवरेज स्कोर बॉयज का, तो वन पॉइंट फाइव इंटू सिक्सटी आप निकालोगे तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी नाइन्टी यानी नब्बे। सो आंसर क्या हो गया आपका डी। ऑलराइट, आंसर क्या हो गया डी। क्लियर और नॉट? ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि एक एक्सप्रेशन दिया है उसकी वैल्यू पूछ रहा है। जैसे ही एक्सप्रेशन दिखेगा आपके दिमाग में कुछ चीज आनी चाहिए, और वो चीज आपकी यह है कि a cube plus b cube minus c cube divided by something दिया हुआ है। ये देखते ही आपके दिमाग में कुछ चलना चाहिए, राइट? क्योंकि यूजुअली जब इस तरह के सवाल आते हैं तो क्या होता है मैं आपको समझाता हूं। देखो a cube plus b cube plus c cube जो है ये थ्री ए बी सी के बराबर होता है अगर a plus b plus c zero हो, हो कि नहीं? यस।
वहाँ पर एक वैल्यू नेगेटिव है, तो अगर मैं c को माइनस सी रख दूँ इसी एक्सप्रेशन में तो ये एक्सप्रेशन कैसे कन्वर्ट होगा, देखो ध्यान से। C को माइनस सी रखने पे ये बनेगा माइनस सी क्यूब, सी की जगह बस माइनस सी रखा मैंने, यहाँ पर तो ए बी सी रहेगा बट सी की जगह माइनस सी अगर करोगे तो ये minus three A B C बन जाएगा बिना किसी चैलेंज के। और ये कंडीशन फिर बनेगी कि a plus b minus c zero होना चाहिए। Let's look at the question कि क्या ऐसा हो रहा है। आप कहोगे अगर मैं क्वेश्चन को ध्यान से देखूँ तो दिस दिस दिस, ठीक है, अगर मैं इसको ध्यान से देखूँ तो ये पॉइंट थ्री टू वन है, ये पॉइंट फोर फाइव सिक्स, अगर इन दोनों को जोड़ दो तो चार तीन सात पाँच दो सात छः एक सात, यस, यानी जीरो बन रहा है। इसका मतलब न्यूमरेटर जो होगा वो सिंपली होगा minus three into point three two one into point four five six into point four five six into point triple seven divided by denominator को अब न्यूमरेटर की तरह देखना पड़ेगा मुझे। तो देखो ये तीन एक खींच लाओ इधर तो ये बन जाएगा सिंपली यही पॉइंट थ्री टू वन बन जाएगा, बन जाएगा सीधा सीधा एक तीन खींचने से। और ये नंबर तो पॉइंट सेवन है ही है, ट्रिपल सेवन, कोई इसमें शंका ही नहीं है, क्लियर। अब यहाँ पर एक तीन बाकी है और ये जो नंबर है पॉइंट सेवन सिक्स, आप अगर न्यूमरेटर को बहुत ध्यान से देखोगे तो ये पॉइंट सेवन सिक्स को अगर आप लेके इसको डिवाइड करने चले जाओगे तो ये सिक्स टाइम्स जाएगा, सिक्स टाइम्स जाएगा, बाकी सारी वैल्यूज देखो कैंसिल आउट हो गई, तो आंसर हो गया आपका माइनस सिक्स। आंसर कितना हो गया आपका माइनस सिक्स। अब देखिए यहाँ पर मैं एक चीज बताऊँगा जो आपको ध्यान रखना है, एक चीज आपको ध्यान रखना है, क्लियर। वो ध्यान क्या रखना है आपको, क्या कोई सवाल मिस हुआ है क्या? सब तो करा दिया, लाइन से ही चल रहा हूँ मैं तो। देखो यहाँ पर क्या है कि इस सवाल में एक चीज आप ध्यान रखते तो कुछ ऑप्शन जल्दी एलिमिनेट हो जाते हैं। जैसे एक बात बताओ मुझे, ये वैल्यू जो लिखी हुई है आपकी a cube plus b cube minus a plus b का होल क्यूब, इसको ध्यान से बताओ देख के कि क्या ये नेगेटिव होगा या नहीं। अगर ए और बी दोनों पॉजिटिव हैं तो क्या ये वैल्यू नेगेटिव होगी या नहीं? Yes, this will be negative और not. You have a cube plus b cube और ए प्लस बी का whole cube. A plus B का होल क्यूब क्या होता है? A cube plus b cube plus something, it is more. So इसमें अगर आप ये घटाओगे तो नेगेटिव ही मिलेगा, यानी न्यूमरेटर क्या होगा? न्यूमरेटर नेगेटिव ही होगा। अगर न्यूमरेटर नेगेटिव होना है तो डिनोमिनेटर अगर पॉजिटिव लिखा है तो मेरा आंसर नेगेटिव होगा, इतना तो पता था। तो ये दोनों नहीं हो सकते। अब exam में हो सकता है कि एक ही ऑप्शन नेगेटिव दिया हो, एक ही ऑप्शन नेगेटिव दिया हो, तो हम लोग आसानी से आंसर मार्क कर देंगे, ठीक है, सीधे। लेकिन यहाँ दो दिया है तो हम थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेंगे, देख लेंगे कि माइनस सिक्स है या माइनस थ्री है। कोई सवाल मिस हुआ? पांचवा मैंने करवा दिया, तीसरा, अच्छा तीसरा नहीं कराया, तो चौथा तो मुझे दिख ही नहीं रहा है, ठीक है, कोई नहीं, चलो जो छूट गया करा देता हूँ। ओके ओके सॉरी, मैं नंबर देख ही नहीं रहा था, मैं आगे बढ़ रहा था बस। चलो कोई नहीं, ये देखो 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 यहाँ आपसे कह रहा है कि जो साइड है ट्रायंगुलर फील्ड की वो 120, 170 और 250 है। तो कह रहा है जो कास्ट है इसको लेवल करने का फील्ड का इस रेट से। तो देखो जब भी ये पर मीटर स्क्वायर दिया तो मुझे मीटर स्क्वायर में चाहिए इसका एरिया, मीटर स्क्वायर में मुझे इसका एरिया निकालना है। तो ये है 120, ये है 170 और ये है 250, ठीक। तो इसका एरिया कैसे निकालोगे? क्या ये राइट एंगल ट्रायंगल है? बिल्कुल भी नहीं है, ट्रिपलेट नहीं है ये। एरिया निकालना है मुझे। पहला काम ये करो, ये जो जीरो है ना ये गायब कर दो। ये जीरो आपको परेशान करेगा, हर एक जीरो लिखने में आधा सेकंड लगता है, इसलिए इसको हटा दूंगा, बाद में जीरो डाल दूंगा जहां जरूरत होगी। अगर मैंने एक जीरो हटाया साइड से, एरिया में कितने का फर्क आ जाएगा? वन बाई हंड्रेड निकलेगा एरिया मेरा। अगर 120, 170, 250 लेके एरिया निकालूंगा तो जो भी आएगा, अगर मैं 12, 17 और 25 लेके निकालूंगा तो वो एक बटा सौ निकल के आएगा। तो बाद में 100 से गुणा कर लेंगे, जरूरत पड़ेगी नहीं क्योंकि डिजिट सब में सेम है, हमें तो डिजिट मैच करनी है बस। तो अब हम एरिया इसका निकालेंगे, किसका? 12, 17 और 25 का। तो आपसे कहूंगा सेमी पेरीमीटर निकालो पहले। तो आप कहोगे ये हो गया 25, 17, 42 और 12, चौवन बटे दो, सत्ताईस, ये 27 आ गया। अब जरा एरिया निकाल लो, तो एरिया आपका क्या बनेगा? Root of S into S minus A कितना हो गया 15, एस माइनस बी कितना हो गया 25, 2 हो गया, एस माइनस सी कितना हो गया आपका 10। हुआ कि नहीं हुआ? देखो यहां से 27 है तो 9 निकाल सकते हो, 3 बाहर आएगा, 3 बचेगा, पंद्रह तिया पैंतालीस दूना नब्बे, नौ सौ बना, 30 बाहर आ जाएगा, 90 हो गया। एरिया आपका निकल के आया 90। और अगर एरिया निकल के आ रहा है 90 तो अब मुझे क्या करना है कि इस 90 को किससे मल्टीप्लाई करना है? 7.4 से, बस इससे ज़्यादा तो नहीं करना है ना कुछ भी। तो 90 को 7.4 से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? आप 90 को या तो सीधे मल्टीप्लाई करो तो नौ सते तिरसठ, छः सौ तीस बना और नौ चौक छत्तीस, ट्रिपल सिक्स दिखना चाहिए जहां भी आंसर है, डी ऑप्शन। मैं डेसिमल की चिंता नहीं करता हूं, आपको मालूम है, क्योंकि इस क्वेश्चन में ज़रूरत ही नहीं है। डेसिमल की चिंता कब करते? जब कोई ऑप्शन ऐसा होता ट्रिपल सिक्स, एक ऑप्शन होता ऐसे करके, एक ऑप्शन लेट से ऐसे करके है, तीनों ऑप्शन दिखते हैं तब सोचते हैं हम कि कहाँ जीरो लगेगा, कहाँ क्या होगा, वरना तो हम डिजिट देख रहे हैं कि ट्रिपल सिक्स आएगा या नहीं आएगा, तो वो डी ऑप्शन में आ रहा है, बस यही सही हो गया। तो ये ध्यान रखना कि जीरोस को हटाने का फायदा है, वरना आप अननेसेसरी टाइम बर्बाद करोगे कैलकुलेशन में, जीरो लिख लिख के परेशान करोगे अपने आप को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 दिख नहीं रहा है, 5 ही है। चलो ये देखो आगे। हम्म, ये क्वेश्चन आपके सामने है, x square minus four x plus one अगर जीरो के बराबर है तो आपको बताना है कि what is the value of x की पावर सिक्स प्लस एक्स की पावर माइनस सिक्स। ऑलराइट, ओके, तो इस क्वेश्चन को लगाने का तरीका पूरे देश को पता है, सबको पता है, बट मैं इस क्वेश्चन को लगाने का कोई और तरीका बताऊंगा। और अगर आपने मेरी नंबर सिस्टम की क्लासेस फॉलो करी हैं तो आपको मैं बताऊंगा कि ये बी ऑप्शन कैसे सीधे लगा सकते हो, ठीक है। अच्छा, एक चीज तो आपको पता होगा ना कि अगर मैं आपके सामने कभी भी x square plus one by x square लिखता हूं, या मैं आपके सामने x की power four plus one upon x की पावर फोर लिखता हूं, या फिर मैं आपके सामने x की power six plus one upon x की पावर सिक्स लिखता हूं, क्लियर? सो आपको ये चीज तो क्लियर होगी कि this number is going to be something का स्क्वायर माइनस टू, समथिंग का स्क्वायर माइनस टू, समथिंग का स्क्वायर माइनस टू, मतलब two less than a perfect square होगा कि नहीं होगा? यही तो होगा, होता है नंबर। कोई नंबर होगा उसका स्क्वायर माइनस टू, क्योंकि यहां से अगर आप x plus one by x निकालोगे तो फोर आएगा, इंटीजर है। तो अगर कोई भी इसमें शुरुआत में इंटीजर आ रहा है तो ये वैल्यू क्या होगा, किसी का स्क्वायर माइनस टू, किसी का स्क्वायर माइनस टू, किसी का स्क्वायर माइनस टू। क्या मैं बोल सकता हूं कि ये term two less than perfect square होते हैं? यस। तो आंसर में जो भी लिखा होगा अगर उसमें मैं टू ऐड कर दूं तो क्या वो परफेक्ट स्क्वायर बनना चाहिए या नहीं? यस। तो जरा टू ऐड करोगे तो यहां लास्ट टू डिजिट 88 हो जाएगी, यहां ये 18 हो जाएगी, यहां ये 46 हो जाएगी और यहां ये आपका जीरो फोर हो जाएगी। क्या मैंने आपको लास्ट टू डिजिट में बताया था कि लास्ट टू डिजिट क्या हो सकती है किसी भी स्क्वायर की, ये प्री डिसाइडेड है, है कि नहीं है? क्या आप बताओ मुझे कि 88 किसी भी नंबर की लास्ट टू डिजिट आपने देखी है? नहीं देखी है। 44 देखी है, 88 नहीं होती है। क्या 18 किसी भी नंबर की लास्ट टू डिजिट हो सकती है किसी भी स्क्वायर की? कतई नहीं हो सकती है। क्या 46 लास्ट टू डिजिट हो सकती है किसी भी परफेक्ट स्क्वायर की? नहीं है। 1 से 25 तक के स्क्वायर को रिवाइंड करो, कहीं भी 46 नहीं आता है, जीरो फोर ही आ सकता है बस। इसलिए इसका सही होना इसकी मजबूरी है। Just keep your eyes little wide open. जब मैं कोई चीज पढ़ाता हूं उसका पर्पज होता है, the purpose is here, right? Getting my point और not? Having this knowledge of last two digit of a square will allow you to solve question faster. ये ऑप्शन मैंने नहीं बनाया, कई अध्यापकों को तकलीफ होने लगी, कहेंगे ऐसा कैसे कर दिया सवाल। This option has not been created by me, go and ask CPO SSC कि उन्होंने कैसे किया, मैं नहीं जानता हूं। And I am solving questions in this way not from today. 2016 के सॉल्यूशंस आप देख लो, वहां भी मैं ऐसी बात करता हूं, दो लेस स्क्वायर से दो ज्यादा या दो कम, ऐसे देखते थे, right? So that's how you can do the questions. Anyways, इस क्वेश्चन को ट्रेडिशनली करना भी मुश्किल होगा नहीं, क्योंकि x plus one by x आपका क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। जब ये फोर आ गया तो आप कहोगे x square plus one by x square निकालेंगे, नहीं, हम पहले निकालेंगे x cube plus one by x cube. क्यों? क्योंकि हमें अल्टीमेटली एक्स के पावर सिक्स चाहिए। तो ये वैल्यू हो जाती है four cube minus twelve, three into four, चौंसठ माइनस बारह कितना हो गया बावन। फिर इसका स्क्वायर निकालेंगे तो x की power six plus one by x की पावर सिक्स आएगा, तो ये हो जाएगा बावन स्क्वायर माइनस टू। अब बावन का स्क्वायर आपको लिखना पड़ेगा, कितना हो जाएगा सत्ताईस जीरो चार माइनस दो, कितना हो गया सत्ताईस जीरो दो। अब देखो इसमें स्टेप्स ज़्यादा हैं बिकॉज आप परफेक्ट स्क्वायर भी निकाल रहे हो बीच में, बट अगर आप लास्ट टू डिजिट को ध्यान में रख के चलोगे तो जीवन आपका सरल हो जाएगा, है ना, क्योंकि तीन ऑप्शन ऐसे ही गायब हो गए, बचा ही नहीं कुछ उसमें। Now look at this question. देखिए सवाल आपसे क्या कह रहा है कि तीन मेन हैं और पांच वीमेन हैं, उन्होंने एक साथ किसी भी काम को छह दिनों में कंप्लीट किया है, और वही कह रहा है कि अगर फोर मेन और नाइन वीमेन होंगे तो वो काम चार दिनों में ख़त्म होगा। तो बताना है कितने वीमेन रिक्वायर्ड हैं उसी काम को सात दिनों में करने के लिए। देखिए जैसे एक कॉन्सेप्ट होता है मेन डेज वीमेन डेज का, कोई भी काम है अगर हम एजेंट इनटू डेज का प्रोडक्ट निकाल लें, वो एजेंट मेन है, वीमेन है, चिल्ड्रन है, तो that gives me total work का यूनिट, टोटल वर्क दे देता है वो। अब तीन मेन और फाइव वीमेन ने अगर काम किया छह दिनों में, तो आप मुझे बताओ कि इनकी एफिशिएंसी को अगर मैं एक्स और वाई लगा लूं तो मैं कहूंगा three x plus five y बोलूंगा इंटू सिक्स डेज। तो ये हो गया कि ये एजेंट है जिन्होंने काम किया इंटू सिक्स डेज। और फिर कह रहा है कि फोर मेन, तो ये हो गया four x plus nine women nine y into four days. ये आपस में बराबर होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? Yes, they should be equal. चाहे आप रेशियो लिख लो, जैसे भी करना है का, अल्टीमेटली मेरे को ना एक्स और वाई में रिलेशन निकालना है। तो अब ये कैसे निकलेगा, ये छः वैल्यू हो गई, ये वैल्यू चार हो गई, डिवाइड कर लो तो टू और थ्री हो गया, आपको मिलेगा यहाँ से nine x minus eight x, x हो जाएगा। उधर आप जाओगे तो अट्ठारह माइनस पंद्रह, तीन वाई हो गया। सो इसेंशियली एक्स और वाई का एफिशिएंसी रेशियो मुझे मिल गया, यानी मेन और वीमेन का एफिशिएंसी रेशियो कितना मिल गया, थ्री रेशियो वन। अब टोटल काम का पता करते हैं कि टोटल काम था कितना। सो आप कहोगे थ्री इंटू एक्स यानी three into three plus five into y यानी फाइव इंटू वन। अगर छः दिन करते हैं तो काम खत्म हो जाता है, तो तीन तरीका नौ पाँच चौदह छः चौरासी, टोटल एट्टी फोर यूनिट्स का काम है। अब कह रहा है कि कितनी वीमेन नीडेड हैं अगर ये काम हमें सात दिन में खत्म करना है। सो एटी फोर यूनिट्स का काम अगर हमें केवल औरतों से कराना है जिनकी एफिशिएंसी वन की है, ठीक है, और वो सात दिनों तक काम करेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, सेवन डेज से डिवाइड कर लो। तो सेवन डेज से अगर आप डिवाइड कर लोगे तो आपको कितना चाहिए एफिशिएंसी, बारह मिला कि नहीं मिला, राइट। तो बारह की एफिशिएंसी एक दिन में अगर चाहिए तो नंबर ऑफ वीमेन कितनी चाहिए होंगी, ट्वेल्व चाहिए कि नहीं चाहिए, बिकॉज एफिशिएंसी कितनी है one, that's why answer is going to be twelve. तो यहां पर आपको बस आइडिया समझना है कि हम क्या कर रहे हैं कि जो वर्क यूनिट्स हैं मेन प्लस वीमेन डेज को इक्वल कर रहे हैं, उससे एफिशिएंसी रेशियो मिल रहा है और एफिशिएंसी रेशियो से हम टोटल वर्क निकाल पा रहे हैं और टोटल वर्क निकाल के हम सीधे नंबर ऑफ डेज यूज करके पर डे की एफिशिएंसी निकाल रहे हैं और पर डे की जो एफिशिएंसी है उससे हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया, ठीक है।
नहीं करूंगा, कर लेना, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन एक ही क्लास में करेंगे एक साथ, ठीक है। देखिए कह रहा है कि एक राइट सर्कुलर सिलेंडर है मैक्सिमम पॉसिबल साइज का, उसको काट दिया गया है सॉलिड वुडन क्यूब से। जो रिमेनिंग मटेरियल है क्यूब का वो कितना परसेंटेज है ओरिजिनल क्यूब का। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, आया हुआ सवाल है। Answer is B. Anyways इसको रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कैसे आप क्विकली सॉल्व कर सकते। आपको पता होगा प्रोसेस तो आप भी कभी नहीं भूलोगे, ऐसे लगा दोगे आंसर, ठीक है। Let's see how we can do it. Okay, कितने लोग कह रहे हैं कि आंसर यही है और कितने लोग कह रहे हैं आंसर डी है। देखिए मैं कई बार आपकी मेमोरी भी टेस्ट करता हूँ कि अगर रट के बैठे हो तो क्या सही याद है कि नहीं, तो जो मैंने मार्क कर दिया उस पर हंड्रेड परसेंट विश्वास मत करना, ठीक है। इसलिए मैं करके दिखाऊंगा इधर, पहले पहले इसको समझ लो तुम, देन आपको ये वैल्यू याद करने की जरूरत नहीं है, सही है क्या गलत है क्या, सब खुद से ऐसे फट से निकल जाएगा। ये आपका हो गया क्यूब। इस क्यूब से मैं क्या काटने जा रहा हूँ, सिलेंडर, मैक्सिमम पॉसिबल वॉल्यूम का। तो वो सिलेंडर ऐसे काटो, देखो यहाँ से जो एक फेस है ना पूरा, इसमें इसका बेस ले लो और ये हो गई इसकी height. Height is equal to what, A, और इसका जो बेस रेडियस हो गया this is going to be equal to A by two. अब जरा देखो सिलेंडर का वॉल्यूम कितना हो गया, pi into A square by four into H. हुआ कि नहीं हुआ, क्लियर और not, is it right और नॉट? तो वैल्यू कितनी हो गई आपकी, pi A cube by four. ये हो गया आपके सिलेंडर का वॉल्यूम। अब बताओ मुझे कि क्यूब का वॉल्यूम क्या है, ए क्यूब। सिलेंडर का वॉल्यूम जो निकल के आया वो कितना आया, पाई ए क्यूब बाई फोर। तो अगर मैं इन दोनों को डिवाइड करूं, मैं रेशियो निकाल लूं, तो ये रेशियो कितना बन रहा है, पाई रेशियो फोर। इतनी जो तुमने मेहनत करी है, अगर तुमने मेरा पेपर डिस्कशन देखा होगा पहले, तो ये मैं कैसे बता चुका था अगर आपको ध्यान हो। देखो जो क्यूब है ये भी एक प्रिज्म स्ट्रक्चर है, सिलेंडर भी एक प्रिज्म स्ट्रक्चर है, है कि नहीं है? तो अगर मैं वॉल्यूम का रेशियो निकाल रहा हूं तो हाइट का कोई रोल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सिलेंडर का हाइट भी उतना ही है जितना क्यूब का है। तो जो बेस का एरिया रेशियो होगा, जो बेस का एरिया रेशियो होगा, जो बेस का एरिया रेशियो होगा वही आपका वॉल्यूम रेशियो होगा। पढ़ाया है कभी, याद आ रहा है? सीजीएल के पेपर डिस्कशन में मेंस में ये चीज सिखा चुका हूं। और आपको ये नहीं पता है क्या कि आपके पास अगर स्क्वायर है और आपके पास अगर एक सर्कल है ऐसे, तो इसमें जो है एरिया रेशियो पाई रेशियो फोर होता है। ये अगर पाई है तो बाहर वाला फोर होता है। सेम चीज, सेम थिंग। तो वॉल्यूम रेशियो आपको मालूम चल गया कि ये है। अब ध्यान से देखो ये वैल्यू कितनी है, three point one four divided by four.
क्लियर है कि नहीं है? So if you just divide this particular value, क्या मिल रहा है आपको? फोर सेवन जा, फोर एट जा, क्या कुछ ऐसा मिल रहा है आपको? Are you getting this? 0.785 approx. तो इसका मतलब यही हुआ कि ये जो वैल्यू है आपकी, ये जो सर्कल है, इसका अगर एरिया आप कैलकुलेट करते हो out of this total, that is approximately 78.5%। तो जो बाकी का पोर्शन है, दिस वाला जो निकालना है मुझे अब, जो ये बाकी का पोर्शन है वो कितना होगा? That will be remaining part 21.5%, and that's why answer is B. Clear हुआ कि नहीं हुआ? राइट। सो ये जो वॉल्यूम रेशियो हर बार चित्रकारी करके लिखने की जरूरत नहीं है। If you understand it what I am talking about, you will write it. अगर आपको मेंसुरेशन की थोड़ी सी समझ है कि सिलेंडर भी प्रिज्म है और क्यूब भी प्रिज्म है, हाइट जब दोनों में बराबर है तो बेस एरिया ही डिसाइड करेगा कि वॉल्यूम रेशियो क्या है। बेस एरिया मतलब ये, तो सिलेंडर का है सर्कल और स्क्वायर का है ये, इसका रेशियो पाई रेशियो 4 होता है, इसलिए आंसर क्या हो गया पाई रेशियो 4, पाई की वैल्यू 3.14 है, तो सिलेंडर टू ओवरऑल वॉल्यूम हो गया 0.785 यानी 78.5%। तो जो बाकी का पोर्शन अगर मुझे निकालना है तो वो 21.5% हो जाएगा। ठीक है, चलो ये सवाल देखो। ये सवाल आपसे कह रहा है कि एक आदमी है, उसने क्या करा है, एक आर्टिकल खरीदा है 30% के डिस्काउंट पे, उसके मार्क प्राइस पे, और कह रहा है पर्सन क्या करता है, इसको बेचता है 30% प्रॉफिट पे, और जो वैल्यू आपको दी हुई है इतनी, मार्क प्राइस आपसे पूछ रहा है। अच्छा बताओ जरा कि मार्क प्राइस को तुम पहले 30% क्या कर रहे हो, कम कर रहे हो, डिस्काउंट दे रहे हो, उसके बाद क्या कर रहे हो, उस पर्टिकुलर आदमी का कॉस्ट प्राइस हो गया कि नहीं हो गया। ये तुमने कोई चीज खरीदी 30% के डिस्काउंट पे तो वो तुम्हारा कॉस्ट प्राइस हो गया। फिर कह रहा है कि उसको 30% के प्रॉफिट पे तुमने बेच दिया, तो यहां पहुंच गए तुम। सेलिंग प्राइस आपको दिया है 427.70, लिख दो इसको। आपसे ये पूछ रहा है, आप बताओ 30% तुमने किसी चीज को कम किया, फिर 30% बढ़ा दिया, तो क्या ये इक्विवेलेंट नहीं है कि आपने 9% इसको कम किया है? यस, राइट और wrong, that's what you have done. 9% तुमने इसको कम किया है, और तो कोई तरीका है नहीं। अब मुझे निकालना है कि एम की वैल्यू क्या है। सो आप कह सकते हो कि 91% मेरा 427.70 के बराबर है, मुझे निकालना है 1%। So if you look at the option, देखो एक ऑप्शन दिया है 500, 450, जरा खुद बताओ तुम मुझे कि क्या करेक्ट हो सकता है। सो आपको अगर 91 हमारे पास है, right, so if you think about 91 into 45, just थोड़ा सा दिमाग लगाओ। तो देखो एक वैल्यू हो गई 45 इंटू नब्बे, पैंतालीस इंटू नब्बे और पैंतालीस इंटू एक, ये क्लियरली आपका 427 से कम है। Clear, just look at it. Okay, you have to divide now, nothing is left actually in this particular question, right. So 91 को पहले आप ले जाओ, 4 टाइम्स तो जाएगा ही जाएगा, तो ये हो गया आपका 364, या डेसिमल का केयर मत करो कि डेसिमल कहाँ जाएगा, because that is not something we are going to focus on. फिर आपका ये हो गया 36, राइट, और 27, और फिर आपका जाएगा 63 एंड देन 7 टाइम्स 470, 1% आपका 4.7 आ जाएगा, तो 470 इज आंसर, ठीक है। A option, just quickly divide and get the values, very simple one. तो बस यही देखना था कि ये 9% कम है और 9% कम है तो कोई दिक्कत नहीं, आसानी से आंसर आ जाएगा, ठीक है, clear, alright. Now look at this question. देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन कह रहा है, जस्ट ए मिनट प्लीज, कह रहा है एवरेज जो है 19 नंबर्स का 22.8 है और जो एवरेज है पहले 10 नंबर का वो 18.4 है, लास्ट 10 नंबर्स का 28.6 है। टेंथ नंबर को अगर एक्सक्लूड कर दें तो बताना है कि एवरेज क्या होगा रिमेनिंग नंबर्स का। ओके, चलो जी सवाल देखते हैं। देखो कह रहा है कि कुल 19 नंबर है मेरे पास अगर, तो उनका एवरेज कितना है 22.8 है, और कह रहा है कि पहले 10 और फिर कह रहा है आखिरी 10। देखो जब भी इस तरह की कैलकुलेशन होती है पहले 10 और आखिरी 10, इसमें जो 10वां नंबर होता है टेंथ नंबर, ये दो बार काउंट होता है, ये केस आपको पता ही होगा। तो पहले 10 का एवरेज कह रहा है कि 18.4 है, लास्ट 10 नंबर्स का जो एवरेज है वो आपसे कह रहा है 28.6 है, और ये आपको दिया हुआ है कहानी, और कह रहा है कि इसी में अगर आप 10वां नंबर निकाल दो तो एवरेज क्या होगा ये आपको बताना है। जरा एक बात बताओ मुझे कि मैं पहले 10 और आखिरी 10 को अगर ध्यान से देख रहा हूं तो आप मुझे एक बात बताओ जो सभी लोगों को बताना है कि ये नंबर अगर मैं लिखता हूं 18.4 इंटू टेन यानी 184, इसमें पहले 9 नंबर एक बार आएंगे और 10वां नंबर एक बार आएगा, तो इसमें एक बार 10वां नंबर है, टेंथ नंबर एक बार आ चुका है इसमें, बाकी 1 से 9 तक एक बार आए हैं। प्लस ये जो नंबर है अभी आखिरी 10, उसको अगर इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा 286, और इसमें भी 10वां नंबर एक बार आया है। तो अगर मैं पूरे सैंपल की बात करूं, ये 1 से 10 हुआ, ये 10 से 19 हुआ, ये 10-10 नंबर जो लिखे हैं इसमें सारे नंबर एक एक बार हैं, बट टेंथ नंबर इसमें दो बार आ गया है। तो अगर मैं इसके बराबर करूं लेट से 22.8 इंटू 19, तो आप कहोगे इसमें एक मिस्टेक यह है कि इसमें आपको 10वां नंबर एक बार अलग से ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि ये तो 19 नंबर है बट मुझे 10वां नंबर एक बार चाहिए। लिख दिया मैंने। अब आपको क्या करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको पता करना है कि टेंथ नंबर की वैल्यू क्या है, राइट। क्लियर है कि नहीं है? सो आप क्विकली कहोगे कि देखो भाई ये जो नंबर है इनका सम करेंगे तो मिलेगा 370, और ये जो वैल्यू है इसको आप ऐसा कर सकते हो कि इसको आप लिख सकते हो 20 माइनस एक, तो ये हो गया आपका पाँच सौ छप्पन, पाँच सौ छप्पन, सॉरी ये चार सौ सत्तर, फोर हंड्रेड सेवेंटी।
और ये हो गया पाँच सौ छप्पन माइनस बाईस दशमलव आठ प्लस आपका वैल्यू हो गया ए टेन। हुआ कि नहीं हुआ? सभी को सबको समझ में आ रहा है जो मैंने लिखा है? क्लियर है कि नहीं है? कोई दिक्कत है तो बताना। नहीं, डेविएशन से भी करा दूंगा मैं, पहले आपको समझा रहा हूं कि ये प्रोसेस क्या है, देन डेविएशन भी मैं बता दूंगा। ठीक है, क्लियर हुआ सभी को कि ये 470 हो गया और ये कुछ इस तरह की वैल्यू आपकी आपके सामने लिखी हुई है। अब आप मुझे बताओ कि what is the value of A ten. A ten की वैल्यू निकाल पा रहे हो यहां से? 18.4 यहां है, बाईस दशमलव, अच्छा ये बाईस दशमलव आठ ही है ना, बाईस दशमलव आठ इंटू नाइनटीन है, तो ये वैल्यू, सॉरी सॉरी ये भी वैल्यू मैंने गलत लिखी है, ये वैल्यू गलत लिखी है मैंने, this is 456, right, yes. So A ten की वैल्यू जरा लिखो क्या आ रही है। सो ए टेन की वैल्यू आपकी 470, ये हो गया 14 और 22, 36.8 आ गई, तो आपको 10वां नंबर मिल गया 36.8। नाउ 36.8 यहां से हटाना है तुम्हें, तो आप कहोगे 22.8 मेरा एवरेज है, अगर मैं 36.8 हटा रहा हूं तो इस नंबर, जो एक नंबर जा रहा है बाहर 10वां नंबर, अगर वो 22.8 ही लेके जाता तो एवरेज में कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वो 36.8 लेके जा रहा है, यानी 14 एक्स्ट्रा लेके जा रहा है, तो 14 का डेफिसिट क्रिएट होगा। और लोग कितने हैं आपके पास अब? 18 लोग हैं। Now if you divide you will get approximately 0.8, 22.8 में अप्रॉक्सीमेटली 0.8 अगर कम होगा तो आंसर कितना आ जाएगा आपका? 22 आ जाएगा। ठीक है, that's a way to solve the question. I am again explaining it. पहला 10 तो आपने लिख लिया ये, अगला 10 ये लिख लिया, ये नंबर कितने हुए टोटल? 20 नंबर हुए, जिसमें 10वां नंबर दो बार आया, इसलिए राइट हैंड साइड में ए टेन एक्स्ट्रा लिखना पड़ा, इक्वेशन बराबर हुई, ए टेन की वैल्यू आ गई। फिर इसमें से मैं ए टेन हटा रहा हूँ तो 22.8 से अगर ए टेन बाहर गया तो 14 का डेफिसिट आया, 18 लोगों में डिवाइड कर दो एवरेज आ जाएगा, जो कि अप्रॉक्स 22 आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगर आपको डेविएशन यूज करना है, डेविएशन के लिए, लेकिन आपको डेविएशन प्रॉपरली आना चाहिए। मैंने लास्ट ईयर एवरेज पढ़ाया था जब क्रैश कोर्स में, या तो उसको देख लो तब समझ में आएगा। 18.4 आपके पास ये है और ये वैल्यू है आपके पास कितना, 28.6। ये 10, ये 10, इन दोनों नंबर्स को अगर आप कंबाइन करोगे और एवरेज निकालोगे, तो एवरेज अगर आप निकालते हो तो देखो आपको क्या मिलने वाला है। एवरेज आपको यहां से मिलेगा, इन दोनों को सम करो तो ये हो गया आपका कितना, 47, और 47 को आप 2 से डिवाइड करो तो आपको वैल्यू कितनी मिलेगी, 23.5। इसका मतलब सिंपल सा ये हुआ है कि ये जो पूरा ग्रुप है इसका एवरेज मिला मुझे 23.5। और इस ग्रुप में फर्क क्या है, देखो इसमें A1 से लेके A19 तक सारे नंबर हैं इंक्लूडिंग A10, और एक A10 एक्स्ट्रा भी है। इसका एवरेज क्वेश्चन ने बता रखा है कि 22.8 है, बता रखा है कि नहीं? अब आप मुझे बताओगे कि अगर मेरा एवरेज 22.8 से 23.5 करना है एक नंबर की एंट्री के बाद, तो वो ए टेन का वैल्यू क्या होगा? सो, आप कहोगे सिंपल सी बात यह है कि 23.5 अगर एवरेज हो जाता है तो ए टेन के पास मान लेते हैं 23.5, तो खुद का बचना चाहिए, साथ ही साथ इन सारे नंबरों को उसे 0.7 देना पड़ेगा, देना पड़ेगा कि नहीं, तभी इनके पास 23.5 होगा। सो 0.7 उसे 19 नंबर्स को देना पड़ेगा, 19 नंबर्स को वो 0.7 आपको देगा। क्लियर है कि नहीं सभी को? इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। क्लियर? अब आपको क्या करना है, अब आपको क्या करना है, इन दोनों को जोड़ देना है। तो ये वैल्यू जब आप जोड़ोगे तो आप देखोगे कि आपको ये वैल्यू कितनी मिल जाएगी, जस्ट चेक इट आउट, 38.5 मिल रही है, that is what you are getting. A ten की वैल्यू आपको मिल गई। क्लियर है कि नहीं है, समझ में आ रहा है कि नहीं? सॉरी 36.5, 36.8, 13.3 हुआ ना, ये 36.8 मिल गया। तो ए टेन आ गया। अब ए टेन आ गया तो सवाल लगा लो, कुछ मुश्किल नहीं है, है ना? क्लियर हो गया सभी को? सो, आप डायरेक्ट भी इस क्वेश्चन को कर सकते हो ताकि डेसिमल का इन्वॉल्वमेंट आपको परेशान ना करे। जिनको डेविएशन आता है for them it is very easy process, क्योंकि मैं इसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर चुका हूँ, तो that is not going to be difficult at all. Clear और नॉट? Okay, let's go ahead. देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि कितने ऐसे नेचुरल नंबर्स हैं 2001 तक जो कि 3 से डिवाइड होते हैं, 4 से डिवाइड होते हैं, लेकिन 5 से डिवाइड नहीं होते हैं। पहले इस केस को बहुत अच्छे से समझना। पहले केस क्या है, देखो ये 3 हो गया मान लिया, मैंने कहा ये वो नंबर्स हैं जो 3 से डिवाइड होते हैं, तो मैं लिख रहा हूं डिविजिबल बाई 3, यहां लिख रहा हूं मैं, यहां मैं लिख रहा हूं डिविजिबल बाई 4। देखो ध्यान से, ये जोन क्या होगा, ये जोन वो होगा जो नंबर डिविजिबल बाई 12 होंगे। ऑलराइट, divisible by 3, divisible by 4, divisible by 12। पर देखो इस क्वेश्चन की कहानी थोड़ी डिफरेंट है। ये कह रहा है इसको 3 से डिवाइड होने वाले नंबर चाहिए, 4 से डिवाइड होने वाले नंबर चाहिए, लेकिन 5 से डिवाइड होने वाला नंबर नहीं चाहिए, राइट। सो पहले तो तुम ये निकालो कि 3 और 4 से डिवाइड होने वाले कितने नंबर हैं, फिर किसे हटाना है। जैसे ये कह रहा है ये जब तुम कैलकुलेट करोगे तो आपका एक नंबर इस सेट में 15 आएगा, यहां एक नंबर 20 भी आएगा, यहां एक नंबर यहां पर 40 भी आएगा, यहां एक नंबर आपका 25 भी, सॉरी 30 भी आएगा। ये नंबर अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे कि तीन, थ्री और 4, तो इसमें ये नंबर इंक्लूडेड होंगे, पर मुझे इन्हें भी हटाना है। क्लियर और not, getting my point और नॉट? इन्हें भी हटाना है। तो पहले जरा इसको अंडरस्टैंड करो। आप पहले ये पता करो कि 3 से डिवाइड होने वाले कितने नंबर्स हैं। तो आप कहोगे 2001 को अगर मैं 3 से डिवाइड कर दूं, then I can get that particular value. तो आपको नंबर कितना मिलेगा, 667। आपको पता ही है ना, टू बाई थ्री क्या होता है, पॉइंट सिक्स सिक्स होता है।
Clear? So you will get 667, it will be perfectly divisible. उसके बाद क्या करोगे आप, आप कहोगे 4 से डिवाइड होने वाले कितने नंबर हैं, तो आप कहोगे 2001 को 4 से डिवाइड करेंगे, तो आप कहोगे ऐसे नंबर हो गए 500। लेकिन 12 वाले इसमें दो बार काउंट हुए, 12 वाले को हटाएंगे, तो आप कहोगे मुझे लिखना है 2001 बटे बारह। क्लियर? अब बताओ ये वैल्यू कितनी आएगी, ये वैल्यू कितनी आएगी? Can anyone tell me quickly what will be the value? देखो इस क्वेश्चन में दम कुछ नहीं है, पर आप जितना समय बर्बाद कर सकते हो, it is in your calculation. That is what I want to save your time in the calculation. Can anyone tell me what is the value that you are going to get? कितनी वैल्यू आएगी ये वाली? देखो सिंपली आपको पता है, आप 2000 बटे बारह निकालोगे तो 1000 बटे छह बनेगा, और 1000 बटे छह कितना होता है? एक सौ छाछठ होता है, या 133 होता है, या 167 होता है। Tell me, it is going to be 166। Very simple. पता नहीं है आपको, दो सौ बटे बारह सौ बटे छह हो गया, one sixty six point something. एक का कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा ना भाई, एक सौ छाछठ हो गया। अब आप कहोगे ये अगर मैं कैलकुलेट करूंगा 3 और 4, तो इन दोनों को तो जोड़ूंगा, फिर ये माइनस करूंगा क्योंकि दो बार काउंट होता है। तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ गई, छह पांच ग्यारह सड़सठ, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी 1001। That you got 1001, but it is not your answer. क्यों आंसर नहीं है? क्योंकि ऑप्शन में नहीं दिया है। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं, इतनी बचकानी वाली बातें मत करो। ये आंसर इसलिए नहीं है क्योंकि अभी मुझे इसमें से 5 के मल्टीपल्स हटाने पड़ेंगे। क्लियर है? सो अब वो 5 के मल्टीपल्स कैसे हटेंगे? 5 के मल्टीपल्स हटाने के लिए मुझे पहले तो ये करना पड़ेगा कि देखो 5 और 3 दोनों के जो कॉमन मल्टीपल होंगे वो कौन से होंगे? वो ऐसे नंबर्स होंगे जो 15 से डिवाइड होंगे, वो हटाने हैं। 5 और 4 वो नंबर होंगे जो 20 के मल्टीपल होंगे, वो हटाने हैं, तो हटाते हैं चलो। अब देखो आप कहोगे कि 2001 जो है मेरा, इसको मुझे 15 से डिवाइड करना है तो क्या मिलेगा, और जो आपका है 2001 इसको मैं 20 से डिवाइड करूंगा तो क्या मिलेगा? ये तो देखो सीधे मिल जाएगा 100। ये क्या देगा आपको 133। कैसे इतना जल्दी लिखा है सोचो। ये क्या हो गया आपका बीस बटे पंद्रह, चार बटे तीन होता है, एक सौ तैंतीस हो गया। सो अब आप क्या कहोगे, अब आप कहोगे ये वो नंबर हैं जो 15 से डिवाइड हो रहे हैं, ये वो नंबर हैं जो 20 से डिवाइड हो रहे हैं, इनको माइनस करो। सो मैंने कहा ठीक है, यानी 1001 में से मेरे को 133 माइनस करना है और मुझे 100 माइनस करना है। क्लियर? क्या सभी को समझ में आ रहा है? क्या सभी को समझ में आ रहा है? और जब हम इसको माइनस करेंगे तो जरा बताओ क्या वैल्यू आएगी। इसका मतलब आपने 233 इसमें से माइनस कर दिया, 233 अगर आपने माइनस कर दिया तो क्या आपको ये वैल्यू दिख रही है आती हुई 768। और अगर आपने 768 को मार्क किया तो आपको नंबर मिलेगा माइनस वन, निगेटिव मिलेगा, गलत है।
ठीक है, अभी भी कुछ छूट रहा है, आंसर ये वाला तो मिल गया, ठीक है, but this is not right. 768 जो वैल्यू आई ये भी गलत है। ये इसलिए गलत है क्योंकि जब तुमने वो नंबर घटा दिए जो 15 से डिवाइड हो रहे हैं और जो नंबर तुमने घटा दिए जो 20 से डिवाइड हो रहे हैं, तो एक्चुअली में हुआ क्या है मैं आपको बता रहा हूं। ये वाला रीजन जो 15 और 20 दोनों से डिवाइड हो रहा है ये दो बार घट गया। कोई चीज दो बार घटा सकते हो क्या? जब एक ही बार घटानी है तो उसको दो बार कैसे निकाल के बाहर कर दोगे? जैसे तुम्हें मान लिया किसी ने घर से निकाल दिया तुम्हारे, मैं उम्मीद करता हूं ऐसा ना हो, फिर भी मान लिया तुम्हें तुम्हारे घर से निकाल दिया गया, अब फिर अगले दिन कहें तुम्हें फिर से घर से निकाल दिया, अरे हम ऑलरेडी निकाल चुके हो, कितनी बार निकालोगे भाई? तो ये जो 5 और 3 में 15 के मल्टीपल हैं, 5 और 4 में 20 के मल्टीपल हैं, इनमें भी कुछ मल्टीपल कॉमन है, वो है मल्टीपल है 60 के। तो जब ये माइनस किया तुमने तो वो भी गया, यहां भी गया, दो दो बार गया भाई, एक ही बार जा सकता है। तो आप कहोगे वो जोड़ना पड़ेगा तब जाके कैलकुलेशन सही होगी। सो मैं कहूंगा 2001 बटे 60 कितना होगा आपका 33, ठीक है। तो इसमें आपको ना फिर 33 जोड़ना पड़ेगा और then your answer will be 801 and that's why the answer is B. It's a very good question because you need to what 3 4 में 12 वाला घटाओ, फिर 15 वाला घटाओ, फिर 20 वाला घटाओ, फिर 60 वाला जोड़ना है। क्यों जोड़ना है आपको समझ में आ गया, because you can not subtract the same thing twice and that's why it is a wonderful question, right. तो यू हैव टू अंडरस्टैंड, अगर ये क्वेश्चन आप समझ लोगे तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि 3 और 4 बट नॉट 5, और 5 एक इंडिपेंडेंट नंबर था। अगर 5 लेट से 12 होता तो बहुत आसान हो जाता। अगर मैं कहता 3 और 4 बट नॉट 12 तो इट वाज मच ईजियर ना, बहुत आसान था, but not 5, third number. So then you have to go like this, this is the complete process. ये सवाल है सिंप्लीफिकेशन का, कर लेना तुम लोग। Look at this question now. तो क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक लैडर है, वो एक वॉल विंडो के अगेंस्ट जो है लगी हुई है, 60 डिग्री का एंगल है ग्राउंड से, डिस्टेंस जो फुट का है 4.2 है। क्या पूछ रहा है? Then the height of the point from where the ladder touches the ground. ये वैल्यू आपको दी है 60 डिग्री, ये वैल्यू दिया है 4.2। 30 डिग्री के अपोजिट अगर 4.2 है तो ये वैल्यू हो जाएगी 4.2 टाइम्स रूट थ्री। कुछ नहीं करना है आपको, 4.2 को किससे मल्टीप्लाई करना है? 1.732 से, इसके अलावा कुछ नहीं करना है। How you are going to multiply? Is it that difficult part? I think no. If you just apply little brain you will get the answer. A option कैसे? देखो ये छोड़ दो पहले, 17 ले लो बस, 17 चौका कितना हो जाएगा 68, और 17 दूना कितना हो जाएगा 34, यही आपको दे रहा है 712।
अब ये भी इतना उल्लू तो हम भी नहीं है, जान, जानते हैं कि 7.8 तक तो नहीं पहुंचेंगे, ठीक है। अगर हम 0.032 वापस भी ले आएंगे तो we can not reach to 7.8, it is closer to what 8। पहुंचेंगे तो यहीं रहेंगे 7.3 के पास, तो आंसर विल बी क्या है ना, गेटिंग माई पॉइंट और not, that is going to be A. कुछ लोग करें ऐसे ही सिंप्लीफिकेशन छोड़ने के लिए आता है क्या, कई बार आप लोग ज़रूरत से ज़्यादा स्मार्ट बनने लगते हो ना, ठीक है। ये इसलिए छोड़ रहा हूँ क्योंकि जहाँ क्वेश्चन में बॉडमॉस लगाना है वहाँ तुम लगा लोगे, जहाँ कुछ मेरा रेलेवेंस है वहाँ मैं questions करा रहा हूँ, और सिंप्लीफिकेशन के लिए भी बोला है कि करवा दूंगा एक साथ, ठीक है, अगर धैर्य रखोगे तो। दिन में 2 बार आता हूँ लाइव तुम्हारे लिए, ठीक है, पर मुझे पता है कि मैं कितना भी कर दूँ ना, कम ही है आपके लिए, ठीक है। Anyways, if you want to exactly multiply, so 4.2 into 1.732 को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। 1732 को 4 गुना करोगे तो ये बनेगा, देखो ऐसे जीरो डेसिमल भूल जाओ, सो ये हो जाएगा 6832, आपको दे देगा 128। That is clear. What I am doing is 4 times, I have done it 4 times. 17 चौके 6800 इंटू 32 इंटू 4, ये हो गया। इसको अगर आप जोड़ोगे तो आपको मिलेगा 6928। So if the value is 6928, और वो भी कितना गुना करके आया, 4 गुना करके आया, आप 0.2 टाइम्स करना है तो ये कितना हो जाएगा आपका 34, ये मिलेगा 34 और यहाँ मिलेगा आपको 64। जोड़ लो। If you want to go exact, this is how you will do it, you will get 7.3 approx. Look at this question now. If you look at this question now, this says कि एक ट्रायंगल एबीसी है, इसमें एंगल सी 90 डिग्री है, एम और एन जो है मिड पॉइंट है एबी और एसी के, सीएम और बीएन इंटरसेक्ट कर रहे हैं डी पर, बीडीसी 90 डिग्री है, बीसी आपका 8 है, तो बीएन की लेंथ क्या है? Let me draw the triangle first. This angle is 90 degree which is C, so I can go like this ABC. और क्या कह रहा है, एम और एन मिड पॉइंट है एबी और एसी के, सो एम यहाँ हो गया, एन यहाँ हो गया, ये भी मिड पॉइंट है तो ये ऐसे हो गया, ये ऐसे हो गया। और क्या कह रहा है आपसे, सीएम और जो बीएन है ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं किस पॉइंट पे, डी पे, और ये एंगल भी आपका 90 डिग्री है, बहुत अच्छी बात है, 90 डिग्री है। बीसी की वैल्यू आपको दी हुई है 8, बताना है बीएन की लेंथ क्या है, this length we have to find BN, ये लेंथ आपको निकालनी है, राइट। कैसे करोगे आप, लेट मी सी।
अगर इस पॉइंट को मैं ज्वाइन कर दूं, देखो दो मिड पॉइंट दिख रहे हैं तो मैं अपने आप को रोक ही नहीं पा रहा हूं, मैं ज्वाइन करूंगा ही करूंगा, because whenever two mid points are given, two medians are given, this is half, ये इसकी लेंथ का हाफ होगा, ये तो मेरे को पता है। So that I can write without any problem, ठीक है। Okay, what I have to calculate is length of B N. B N की लेंथ आपको निकालनी है। तो अब क्वेश्चन ये भी है कि ये बी एन की लेंथ कैसे निकलेगी, right. There are many ways actually, कई कई तरीके हैं इसको करने के। एक तरीका होगा मीडियन को लेके चल सकते हैं, दूसरा होगा सिमिलैरिटी ट्राई करना, कोसाइन रूल लगाना, सब कुछ पॉसिबल है क्योंकि हमारे पास कई सारे ट्राइंगल्स हैं जिसमें एंगल्स कॉमन है। तो let let me try out similarity, right, then we can try something else also. तो देखो ध्यान से यहाँ पर कि अगर मैं इस ट्राइंगल को देखूं और इस ट्राइंगल को देखूं तो ये तो मुझे पता लग गया कि ये लेंथ हाफ है। इसके अलावा और क्या-क्या डिड्यूस कर सकते हो आप। एक डिडक्शन ये हो सकता है कि भाई ये लेंथ अगर मैंने लेट से मानी, अगर ये मीडियन है, ये मीडियन है, तो दोनों मीडियन क्या करेंगे, आपस में इंटरसेक्ट करेंगे 90 डिग्री पे। ये तो दिया हुआ है क्वेश्चन में, लेकिन मीडियन जहां इंटरसेक्ट करती है क्या उसको सेंट्रॉइड नहीं बोलते हो तुम, उसको हम सेंट्रॉइड बोलते हैं। तो ये पॉइंट मेरा सेंट्रॉइड हो गया। तो सेंट्रॉइड क्या करेगा, इस पूरी लेंथ को ध्यान से देखना, अगर ये लेंथ 2 है, मैं इसको कहता हूँ लेट से टू के, तो ये लेंथ क्या होगी, के, टू रेशियो वन में डिवाइड करेगा। साथ ही साथ आपको पता है कि राइट एंगल ट्राइंगल में जो ये लेंथ होती है, ये लेंथ क्या होती है, हाइपोटेनस का हाफ होती है, सरकम रेडियस होता है। तो ये लेंथ भी आपका क्या हो जाएगा, थ्री के होगा या नहीं होगा। That's what I can write, it is going to be three K. अगर ये थ्री के हो गया तो थ्री के और के मिला के आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, थ्री के और के मिला के आपको यहाँ क्या मिलेगा, ये एंगल आपको पता है कि ये 90 डिग्री है। अगर ये 90 डिग्री है तो ये दोनों परपेंडिकुलर हो गए और ये हाइपोटेनस हो गया। सो ये बनेगा आपका नाइन के square plus, this is 90 degree, आपको ये वाला एंगल 90 दिया है तो ये भी 90 हो गया। अच्छा सवाल है, रुकिए मैं थोड़ा सा एक्चुअली दो तीन चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही हैं, so I am trying to figure out what will be the best way to do this question, right. Two K K three K, that's equal, not a problem, and 3k, uh, diagram मैंने सही बनाया, प्लीज चेक करना, थोड़ा सा मेरा दिमाग भी डाइवर्टेड है अभी। ओके, एंगल सी, मैं फिर से डायग्राम ड्रॉ करता हूँ सो दैट चेक कर लूँ कि डायग्राम में मैंने गलती नहीं करी है। Will solve it out, don't worry, ठीक है। This is 90 degree, this is A B and C, मैंने यहाँ पर लिख दिया आपके सामने। फिर मैंने आपको बोला कि एम और एन मिड पॉइंट है ए बी के, सो ए बी का मिड पॉइंट हो गया आपका एम और इसका मिड पॉइंट हो गया N. So I am drawing it so that we don't have any problem.
आ, कुछ गलती ना करी हो मैंने डायग्राम बनाने में, ठीक है। सो ये हो गया मेरा ए बी, ये हो गया मेरा ए सी, ठीक है। सी एम और बी एन का इंटरसेक्शन आपका डी पे है और ये एंगल आपका बी डी सी अगर 90 डिग्री यहाँ पर है तो यहाँ भी ये 90 डिग्री होगा, नो कंफ्यूजन एट ऑल, ठीक है, नो कंफ्यूजन एट ऑल। अब ये वैल्यू मैंने कहा आपसे कि मान लो टू के है तो ये वैल्यू के होगी, क्यों? क्योंकि ये आपका क्या हो गया, आपका सेंट्रॉइड हो गया। ये अगर सेंट्रॉइड हो गया तो मैं वो कह रहा हूँ ये एंगल आपका 90 डिग्री है। अच्छा, ये एक्चुअली डायग्राम मैंने गलत बनाया था, ये 90 डिग्री है तो आपका ये क्या होगा, ये वैल्यू दूसरा परपेंडिकुलर साइड होगा, ये हाइपोटेनस है आपका। सो नाइन के स्क्वायर माइनस के स्क्वायर, ये थ्री और वन है तो ये टू रूट टू आएगा आपका। So it will become two root two k. अगर ये टू रूट टू के है तो देखो मीडियन के सेंट्रॉइड क्या करेगा, मीडियन को डिवाइड करेगा टू रेशियो वन में, तो ये वैल्यू आपकी क्या हो गई, रूट टू के हो गई। क्लियर है कि नहीं है, इज इट क्लियर और नॉट? तो देखो आपने क्या क्या चीजें लिख ली, एक्चुअली आंसर पहले आ चुका है, इसको लिखने की जरूरत ही नहीं है। ये वैल्यू आपको क्वेश्चन में दी हुई है कि नहीं, बीसी की वैल्यू आपको एट दी हुई है। अब ये राइट एंगल ट्राइंगल आप ध्यान से देखो, ये वाला जहां पर आपको अभी मिला है कि ये वैल्यू है टू के यानी फोर के square plus two root two k आपका क्या हो गया एट के स्क्वायर, और ये वैल्यू किसके बराबर है एट स्क्वायर के। जो आपको निकालना है बी एन की लेंथ, ध्यान से देखना बी एन की लेंथ क्या है, ये है आपका, ध्यान से देखना टू रूट टू, ये है root two, two ratio one में, तो ये वैल्यू आपकी है three root two k. That's what you need to find out. So can you find it from here or not? Yes. So twelve k square is equal to eight square. So if I want to find k, तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई चौंसठ बटे बारह और इसका स्क्वायर रूट। सो आप अंदर ही सिंप्लीफाई कर लो, अगर डिवाइड करोगे आप चार से तो यहाँ तीन बनेगा और ये वैल्यू है सोलह, तो ये बन रहा है चार बटे रूट तीन। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ थ्री रूट टू इंटू चार बटे रूट तीन, that's what I am getting. Clear है कि नहीं है? तो ये हो गया बारह रूट दो बटे रूट तीन। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं तो ये फोर रूट थ्री बनेगा, so it is four root six. Answer is C, right. Shall I explain you once more? फिर मैं इसका छोटा तरीका भी बताता हूं आपको, क्योंकि इसमें सिमिलरिटी भी लग जाएगी। देखो यहां पर ये हो गया आपका, मैंने फिर से समझाता हूं मैं आपको, जस्ट ये चीज तो सभी को पता है ना कि कोई भी ट्राइंगल है तो जो सेंट्रॉइड होता है, अगर मैंने मीडियन ड्रॉ किया तो ये सेंट्रॉइड है, ये टू रेशियो वन में बांटता है। तो मैंने यही बोला कि अगर ये टू के है तो ये क्या होगा, के होगा, टू रेशियो वन। साथ ही साथ आपको ये भी पता है कि राइट एंगल ट्राइंगल की एक स्पेशल प्रॉपर्टी यही होती है कि जो भी आपका हाफ ऑफ द मीडियन होता है, हाइपोटेनस का जो हाफ होता है वो सरकम रेडियस भी होता है। तो ये लेंथ और ये लेंथ बराबर होती है। तो ये अगर थ्री के है तो ये भी थ्री के हो गया, this is also three k.
Once this is three K और ये 90 डिग्री आपका है, तो अब ये कहानी कुछ ऐसी हो गई कि ये आपका 90 डिग्री है, ये आपको दिया हुआ है थ्री के और ये दिया हुआ है के, तो ये वाली लेंथ मैंने निकाली तो आ गई टू रूट टू के। अगर ये लेंथ आपकी टू रूट टू के है तो ये वैल्यू कितनी होगी, रूट टू के होगी, क्योंकि ये भी टू रेशियो वन होगा। तो ओवरऑल लेंथ क्या है आपकी, थ्री रूट टू के है। The question is how do I find K. अब के कैसे निकलेगा, के कैसे निकलेगा, के निकलेगा इस ट्राइंगल से, राइट एंगल ट्राइंगल आप लगा लो तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी four K square plus this is equal to this, Pythagoras theorem. K की वैल्यू आ गई और आंसर आ गया। हाँ जी क्लियर, मैं, मैं आ रहा हूं, आ रहा हूं, आ रहा हूं, ठीक है, ऑलराइट। अब देखिए यहां पर क्या है, इसके दो तरीके और भी हैं। पहला तरीका कि एक थियरम है जहां पर आपका मीडियन अगर राइट एंगल ट्रायंगल पे कट करता है तो there is a very simple and useful relation, you can use that और यू कैन use similarity, ठीक है। तो सिमिलैरिटी का इस्तेमाल करके भी ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे। क्लियर। देखो सिमिलैरिटी मैं ट्राई करवाता हूँ। Okay just a minute please, एक मिनट वेट करो बस। ये अच्छा सवाल है, रिपीट हो सकता है exam में, इसलिए थोड़ा सा टाइम इसको दे दो। ये मान लिया 90 डिग्री है, ये वैल्यू अगर 8 है तो आपको पता लग गया कि ये वैल्यू क्या हो सकती है आपकी, 4 हो सकती है। इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। This value can, can be equal to 4। साथ ही साथ देखो ये वाली जो लेंथ है और आपकी लेंथ कौन सी है, ये आपका ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट आपका सी है। Clear. This angle is given to be 90 degree. अब जरा एक बात बताओ मुझे, ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 90 डिग्री है। सो क्या अगर 90 डिग्री 90 डिग्री 90 डिग्री आपको दिख रहा है, ठीक है, so will you find many many right angle triangles और नॉट, टेल मी। यस, एक राइट एंगल ये दिख रहा है, एक राइट एंगल ये दिख रहा है, एक राइट एंगल ये दिख रहा है, एक राइट एंगल मुझे ये दिख रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? They are very simple to identify, कुछ भी इसमें मुश्किल नहीं है। अब बस सवाल ये है कि कौन कौन से राइट एंगल ट्रायंगल सिमिलर होंगे, ये हम कैसे फाइंड आउट करें। That is the challenge you are going to have. पर आपको पता है वो जो साइड रेशियोज हैं that you need to find out, उससे आप नहीं बच सकते हो, वो तो आपको निकालना ही पड़ेगा। ये आप टू के लिखोगे, यहाँ पर आप के जाके लिखोगे, फिर ये आपका थ्री के होगा और फिर ये वैल्यू आपकी टू रूट टू के बनेगी, है ना, बनेगी कि नहीं बनेगी? अब जैसे लेट से मैंने बोला कि ये बड़ा वाला जो राइट एंगल ट्रायंगल अगर आप ध्यान से देखो और ये एंगल आपने बोला कि लेट से थीटा है, तो ये एंगल थीटा है, तो इन दोनों साइड्स का रेशियो लिखो जरा ध्यान से, ये एन है अगर, तो सी एन को अगर मैं लिखूंगा सी बी से डिवाइड करके, तो इसेंशियली मैं इस थीटा के अपोजिट टेन थीटा लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। C N upon C B अगर मैंने लिखा, टेन थीटा लिखने की मैंने कोशिश करी है यहाँ पर। फिर आप कहोगे कि भैया टेन थीटा कहीं और से भी लिख सकते हैं क्या, तो ये थीटा होगा, ये 90 होगा, तो ये 90 माइनस थीटा होगा, तो यहाँ भी आपका थीटा मिलेगा टेन थीटा। और ये टेन थीटा अगर आप लिखने की कोशिश करोगे तो ये होगा दिस अपॉन दिस। अब ध्यान से देखो, ये वैल्यू आपने बोला कि रूट टू के है, ये रूट टू के है, तो ये रूट टू अपॉन टू के फिर से ये बन जाएगा वन अपॉन रूट टू। बन गया कि नहीं बन गया? अगर ये वन अपॉन रूट टू बन गया तो आप यहाँ से सी एन कैलकुलेट करोगे तो ये मिल जाएगा one upon root two into C B. बना कि नहीं बना? सी बी के वैल्यू आपको आठ पता है, तो आठ अगर यहाँ रखते हो तो ये वैल्यू बन गई चार रूट दो। अब सी एन अगर आपका चार रूट दो है, ये वैल्यू अगर आठ है तो ये निकालना है मुझे। क्या करोगे? पाइथागोरस थ्योरम लगा दो तो बनेगा square root of eight square plus thirty two. बना कि नहीं? तो चौंसठ प्लस बत्तीस आपका बन गया, कितना हो गया आपका? Root ninety six, four root six आपकी वैल्यू आ गई। क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है कि नहीं है? मतलब you can find out many ways to get it. So you can clearly see whenever you see the question when right angle triangle पे अगर इस, यहाँ पर हो रहा है intersection, right? So right angle triangle पे इंटरसेक्शन से तुम क्या निकाल सकते हो? तुम सीधे निकाल लोगे कि what is the similarity principle that you will apply to get this particular value. ये पता है, ये पता चल गया तो ये भी निकल गया। बट उसमें भी आपको देखना पड़ेगा कि वैल्यूज जो है ये टू रूट टू है तो ये रूट टू के बनेगी, देन सिमिलरिटी को पता करना आसान है। ठीक है, आगे चलें। ओके चलो ये सवाल देखो, कह रहा है एक ट्रेन है 342 मीटर है, वो रन कर रही है 54 किलोमीटर पर आवर से, कितना टाइम इसको लगेगा एक ब्रिज को क्रॉस करने में जिसकी लेंथ 438 है। देखो 438 का तो ब्रिज ही हो गया, ट्रेन हो गई 342 की, तो कितनी लेंथ हो गई आपकी 780। चौवन किलोमीटर पर आवर कितना मीटर पर सेकंड होगा? 15 मीटर पर सेकंड, क्योंकि मैं बता चुका हूँ 18 जो होता है वो 5 होता है, तो 18 अगर 5 होता है तो चौवन क्या हुआ 3 गुना, तो ये भी 3 गुना 15 हो गया। इसी को आपको डिवाइड करना है, ये वैल्यू 52 है या नहीं है? 50 गुना 750 होती है, 30 ज़्यादा है। ठीक है, सही है कि नहीं? That's the answer. Okay, ये सवाल देखिए क्या कह रहा है। ये सवाल आपसे कह रहा है कि एबीसी ने एक बिजनेस स्टार्ट किया है, ए का है जो कैपिटल वो बी के टोटल कैपिटल का 1/3 है, बी जो है thirty three one by three percent invest कर रहा है रिमेनिंग का, और सी कर रहा है रिमेनिंग। तो देखो इसको कैसे आपको समझना है। आपको पता लग गया कि अगर टोटल 3 है तो ए का कैपिटल 1 है, बी का कैपिटल क्या है 1/3 ऑफ द रिमेनिंग, तो अगर रिमेनिंग 2 है तो ये टू बाई थ्री है। अगर मैंने इसको 9 माना होता मान लिया, तब आप कहते ये 3 होता, और जो 6 है उसका 1/3 यानी 2 इन्होंने किया होता, तो 4 किसने किया, सी ने। तो ये ए बी सी का रेशियो तुम्हें तुरंत मिल जाता कैपिटल्स का।
कह रहा है जो टोटल प्रॉफिट है वो है बीस दो सौ पचास, तो यही सी रेशियो में प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट होगा। और कह रहा है कि सी का प्रॉफिट बी से कितना एक्सीड करता है, तो तीन दो पाँच चार नौ, ये नौ पार्ट आपको दिया है टू जीरो टू फाइव जीरो, और क्या निकालना है आपको, दो किसके बराबर होगा, that's what you need to figure out. B और सी का जो profit of C exceeds B by, हाँ जी, तो टू पार्ट्स निकालना है आपको, तो कुछ नहीं करना है, आप इसको जरा डिवाइड करके वैल्यू बताओ। Don't take much time, it's very simple question. Division करोगे तो क्या आएगा, टू जीरो टू फाइव नौ का कितना गुना करने में आता है, please please solve, please solve, solve. पैंतालीस सौ, क्या ये वैल्यू आपको बाईस सौ पचास मिल रही है? You can divide, देखो बहुत आसान है भाई, आप इसको क्विकली देखो कि एक वैल्यू है अट्ठारह हज़ार प्लस दो हज़ार दो सौ पचास। अट्ठारह हज़ार की अगर मैं बात करूंगा सीधे नौ से तो दो हज़ार मिलेगा, ठीक है, और ये कितना मिलेगा, दो सौ पचास गुना, ठीक। सो ये हो गया दो हज़ार दो सौ पचास का डबल पैंतालीस सौ। So quick division and then the answer is there. लेकिन इतना इस क्वेश्चन में करना था नहीं, आप अगर रफली आइडिया लगाते इसको कि ये वैल्यू जो मेरी साफ साफ मेरे सामने लिखी हुई है, है ना, ये टू पॉइंट फाइव से कम है, राइट, तो जो आंसर होगा वो फाइव से कम होगा, एक ही ऑप्शन है, फाइव से ये तो बहुत कम है, इसकी तो बात ही नहीं कर रहा है मैं, टू पॉइंट फाइव से कम है भाई, क्योंकि टू पॉइंट फाइव अगर होता तो आप कहाँ चले जाते, ज़्यादा आगे निकल जाते, है ना। So that's how answer can only be B. Alright, ये सवाल देखो, कह रहा है जो एलसीएम है नंबर का वो के है, और जब उस के को आपने डिवाइड किया एचसीएफ से तो क्वोशेंट पी है, तो आपको बताना है पी की वैल्यू क्या है। जरा देखो इस सवाल को करो। Alright, please solve this question. LCM HCF आपको पढ़ाया है, just try to use that particular knowledge in this particular question. देखो पहली बात क्या है, मैं जानता हूँ आप समय खूब घोर बर्बाद करोगे, तो मैं समझा देता हूँ पहले इन सब क्वेश्चन में कैसे आपको समझना है, कैसे जल्दी करोगे। देखो नंबर बड़े-बड़े दिख रहे हैं, बट जब भी दो डिजिट्स का सम बीच में लिखा होता है तो वो नंबर ग्यारह का मल्टीपल होता है। तो ये इसेंशियली है ग्यारह इंटू पंद्रह, ये नंबर है ग्यारह इंटू सोलह, ये नंबर है ग्यारह इंटू पैंतीस, ये नंबर है ग्यारह इंटू पैंतालीस। That you can write quickly.
That you can write quickly. अब अगर तुम बोलोगे कि बताओ इनका एचसीएफ क्या है, तो एचसीएफ साफ साफ दिख रहा है मुझे कि है 11, है कि नहीं है? 11 is the only common number in all. You say what is LCM, तो मैं कहूंगा बताता हूं। 11 इंटू, ध्यान से देखना, यहां एक 3 है और एक 5 है, यहां आपका 3 इंटू 5 है, यहां 2 की पावर 4 है, यहां 5 इंटू 7 है, यहां 5 इंटू 3 स्क्वायर है। तो 3 की हाईएस्ट पावर 3 स्क्वायर है, 2 की हाईएस्ट पावर 4 है, 5 की पावर आपकी हाईएस्ट में 1 है, 7 की पावर क्या है 1 है। This is the LCM. LCM में क्या करते हैं, 11 तो आएगा ही आएगा, जितने भी प्राइम नंबर्स हैं उनकी हाईएस्ट पावर लिखते हैं। तो 11 एक बार आया, 5 एक बार आया, 7 एक बार आया, 3 दो बार आया है, 3 स्क्वायर लास्ट वाले में, और 2 की पावर 4 मैक्सिमम आया। That is the LCM. अब आप मुझे ये बताओ, वही पूछ रहा है कि अगर मैंने इसको डिवाइड किया एचसीएफ से, एलसीएम को तुम अगर एचसीएफ से डिवाइड कर दोगे तो जो क्वोशेंट है वो पी है, तो पी की वैल्यू क्या है, दिस वन है कि नहीं है? इसकी वैल्यू आपको निकालनी पड़ेगी। तो आपको यही बताना है कि आंसर क्या होगा। तो ये आपको पता है कि 9 है, ये आपका 16 है, ये 5 है, ये 7 है, 16 पंचे 80, ये हो गया 560 इंटू 9। What is the answer? B option. Calculate नहीं करना है, देखना है। तो ये क्वेश्चन अच्छा सवाल है, बट आपको अगेन मैं कह रहा हूं exam में ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि नंबर्स में एक पैटर्न है कि इसका 11 बाहर आएगा इसके। Why? Because sum is written in between. जब सम आपका बीच में लिखा हुआ है सो नंबर 11 का मल्टीपल होता है, इससे आपको एचसीएफ आसानी से मिल गया। 11 और एलसीएम भी आपने निकाल लिया और आंसर आ गया। ट्रेडिशनली निकालोगे तो फिर ये सवाल हो चुका, फिर तो बहुत टाइम लगेगा तुमसे, है ना। ये सवाल देखो, ये कह रहा है आपसे रेशियो जो एक्सपेंडिचर और सेविंग का है पांच रेशियो तीन है, इनकम आपने बढ़ा दिया 20%, एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया 10%, तो बताना है पर्सन की सेविंग कितनी बढ़ गई। छोटा सा कैलकुलेशन है इसलिए इस क्वेश्चन सही है, वरना ऐसा कोई दम नहीं सवाल में। एक्सपेंडिचर और सेविंग मिला के क्या बनता है, इनकम। इनकम को आपने 20% बढ़ाया तो आपको पता है 1.6 बढ़ेगा, और एक्सपेंडिचर को आपने कितना बढ़ाया 10%, तो ये 0.5 बढ़ेगा। बाकी कौन बढ़ाएगा, ये बढ़ाएगा 1.1। यही निकालना है कि 1.13 का कितना परसेंट है। आपको पता है वन बाई थ्री तैंतीस परसेंट होता है, ये उससे ज्यादा है तो आंसर क्या होगा, ए। दैट्स इट। अगर ये वन बाई थ्री होता तो thirty three one by three percent correct होता, ये one point one by three है, थोड़ा सा ज्यादा थोड़ा सा ज्यादा, एक ही ऑप्शन है ए, उसका सही होना उसकी मजबूरी है। एनीवे सॉल्व कर लो।
छत्तीस से यहाँ एक सौ आठ, दोनों दो दो सौ दस, that's the answer, right, clear. तो आज इतने ही सवाल करेंगे, ठीक है। कल की क्लास में बाकी के सवाल करके ये पेपर खत्म हो जाएगा आपका 13 दिसंबर Shift 1, है ना। सो डोंट वरी, है ना। ओके, तो वो ज्योमेट्री वाला जो question, that was a good question, even I took some time to identify what it is all about, ठीक है। So this question was good, I mean इस स्ट्रक्चर को अच्छे से देख लेना। uh, कहाँ गया, देखो फॉर्मूला जो होता है उससे भी लग जाएगा, जो मीडियन आपका 90 डिग्री होता है ना, उससे भी आपकी ये पूरी वैल्यू यूज होती है उसमें, ये पूरी वैल्यू यूज होगी, ये पूरी वैल्यू यूज होगी। अगर आपको पता है कि ये थ्री के है तो के के टर्म में ये निकल आएगा, उससे भी आंसर आ जाएगा। But this is a good question, right, ठीक है। तो ये नोन स्ट्रक्चर्स पता होंगे तो आपको कहीं ना कहीं आसानी मिलेगी। But yes, right angle triangle में जब भी ये चीज़ आपको 90 डिग्री यहाँ दिखेगी तो you will get so many right angle triangle. तो सिमिलैरिटी डज वर्क, थोड़ा सा टाइम लगेगा कि सिमिलैरिटी कैसे अप्लाई करनी है, but similarity does work, so you will be able to find the answer. कुछ सवाल होंगे जो exam में आपको थोड़े बहुत परेशान कर सकते हैं, but that's not a problem. One और two question if they take little time, that's never a problem, I tell you, ठीक है। होता है, सबके साथ होता है, ठीक है। वो कितनी भी आप तैयारी कर लोगे, एक दो सवाल ऐसे हो जाएंगे जो exam टाइम में टाइम कंज्यूम करेंगे थोड़े बहुत, so you need not to worry about them, okay. तीस वाला पेपर भी होगा क्या? तीस का क्या होता है? तीस, what is the thirty number? देखिए ज्योमेट्री के आपके exam में एक से दो सवाल आएंगे, जिसमें एक सवाल बहुत आसान होगा, हो सकता है दोनों बहुत आसान हो। लास्ट ईयर आपने देखा था ज्योमेट्री में क्या क्या सवाल आए थे, वेरी इजी क्वेश्चन। तो ज्योमेट्री को सर पे मत चढ़ाओ, that is a matter of two questions in exam, ठीक है। Don't worry too much about that एक दो क्वेश्चन क्या होगा नहीं होगा, you have to maximise your score, बस मजे से जाओ करके आओ, ठीक है। So you should not worry much about कि ज्योमेट्री होगा या अलजेब्रा होगा। पूरे पेपर में अगर कुछ परेशान कर सकता है आपको ना, तो थोड़ा सा बहुत दिक्कत आपको हो सकती है एक दो सवालों में, तो that's okay, वो किसी को भी हो जाता है। कोई कितनी भी अच्छी तैयारी करके जाए, कोई ज़रूरी नहीं कि उसके 25 में 25 exam में सही हो जाए, ठीक है। वो that depends on the day, वो दिन कैसा है, बहुत कुछ उस पर भी निर्भर करता है। So don't worry too much about it, just go with whatever you have prepared, सब अच्छा होगा। जो है वो है, जो नहीं है नहीं है, ठीक है। परेशान नहीं होना है कि एक टॉपिक अगर ठीक से नहीं आता तो कुछ नहीं होगा, सब होगा, है ना। हाँ देखिए मैंने बोला ना कि इसमें आप जो भी खेल करना है करो, क्योंकि there are many triangles which are similar. जब 90 डिग्री चार बन गया ना तो बहुत सारे ट्राइंगल सिमिलर बनेंगे, वो आप कोई भी सिमिलरिटी लगा लो। मैंने भी ये सिमिलरिटी लगाई है, मे बी आप कोई और सिमिलरिटी लगा रहे हो, आप वो लगा लो, you will get the answer, ठीक है। So many many thing you can do, that's not an issue. All right, so अच्छा मॉक का डिस्कशन जो लोग बोल रहे हैं, अभी आ, कुछ बच्चे हैं जिनको मॉक देने में इश्यूज आ रहे थे, तो इसलिए मैंने अभी रोक लिया है। डिस्कशन करेंगे तो क्या पता उन्होंने भी देख, वो, वो भी देख लें, तो करवा दूंगा, है ना। दस मॉक पूरे हो जाने तो दस के एक साथ सवाल निकाल के ना करवा देंगे एक साथ, ठीक है। Don't worry, next week में करवा दूंगा मैं फॉर श्योर। मॉक के अप टू टेन मॉक्स जो भी बेस्ट questions होंगे that I will do in the next next week. Okay okay alright, चलें, thank you so much, see you soon. आज की शाम की क्लास देखिए कंफर्म नहीं है, आई एम नॉट श्योर कि मैं लूँगा कि नहीं लूँगा। सो, अगर क्लास होगी तो आपको बता दिया जाएगा। शाम की क्लास में थोड़ा सा डाउटफुल हूँ मैं, कुछ काम से मुझे शायद जाना पड़ेगा। सो, अगर हो कल तो होगा, आज का थोड़ा डाउटफुल है, ठीक है। अगर होगा तो मैं बता दूंगा शाम को, ठीक है, राइट। चलिए ठीक है, bye bye, thank you, thank you. Hello, so I must be perfectly audible now, मेरी आवाज़ आ रही होगी। और थोड़ा सा भी स्टूडियो में हमारे थोड़ा लाइटिंग का इशू है, क्योंकि अभी स्टूडियो बन ही रहा है। So please manage for the day, है ना। सो, देखिए आज जो भी आ, हमने 13 दिसंबर Shift 1 के पेपर्स हम लोग कर रहे थे, उसी पेपर को हम कंटिन्यू करेंगे। अभी 20 questions हो चुके थे, 21 ऑनवर्ड्स जो भी questions हैं वो हम लोग आपके लिए यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बहुत मज़ा आएगा, जैसे हमने बाकी पेपर्स किए हैं उसी तरह से इस पेपर को भी हम लोग कंप्लीट करेंगे। और इसके बाद एक पेपर और है वो भी ख़त्म करेंगे ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। देखिए ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक पोल है जिसकी लेंथ आपको दिया है कि वो सेवन मीटर्स है और उसको वर्टिकली फिक्स किया गया है एक टावर के टॉप पर, और कह रहा है जो एंगल ऑफ एलिवेशन है टॉप ऑफ द पोल, अगर हम ग्राउंड से ऑब्जर्व करते हैं तो 60 डिग्री कह रहा है, और जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है उसी पॉइंट का ग्राउंड से टॉप ऑफ द टावर से वो 45 डिग्री है। तो कह रहा है जो हाइट है टावर का वो कितना होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। तो अब मैं इसको जरा ड्रॉ करता हूं ताकि आपको बेहतर समझ में आएगा सब अच्छे तरीके से। तो ये क्वेश्चन देखो ऐसे कर रहा है कि यहाँ पर एक ऐसे है कहानी, स्टोरी है, और ये वैल्यू आपको दिया हुआ है कि ये जो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये 60 डिग्री है, तो मैंने यहाँ पर 60 डिग्री आपका लिख के बना दिया। और मुझे बताओ कि what about this angle of depression, यहाँ पर तो ये वैल्यू आपकी कितनी है, ये वैल्यू आपकी 45 डिग्री दी हुई है, तो ये भी मैंने आपके सामने बना दिया। एक चीज़ यहाँ पर दी हुई है कि जो ये लेंथ है, ये जो पोल है, इसकी लेंथ आपको दी है कि ये सेवन मीटर्स के बराबर है, सेवन मीटर्स के बराबर है। आपको पता है क्या कैलकुलेट करना है, वो कैलकुलेट करना है कि जो टावर की हाइट है वो कितनी होगी। ये हमारा टावर है, इसकी हाइट मुझे निकालनी है, इसकी हाइट अगर एच है तो यही कैलकुलेट करना है। अब जो भी हम लोग ट्राइंगल स्टैंडर्ड देखते हैं उसी से इसका आंसर आना चाहिए। कैसे निकलेगा ये मैं आपको बता रहा हूँ। लेट से ये लेंथ मैंने बोली कि वन है, तो ये हाइट भी आपका क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, क्योंकि 45 45 90 ट्राइंगल है। और ये एंगल कितना है, ये 30 डिग्री है। अगर ये पूरा एंगल 60 डिग्री है तो ये 30 है। आप मुझे बताओ कि ये अगर 30 है और 30 के अपोजिट अगर मेरी वैल्यू 1 है तो आप मुझे बताओ कि ये पूरी वैल्यू क्या होगी, ये पूरी वैल्यू आपकी रूट थ्री के बराबर होगी कि नहीं। जब 30 के अपोजिट 1 होता है तो 60 के अपोजिट रूट थ्री होता है। अब आपको दिख गया कि ये जो लेंथ है 7 मीटर, ये किसको करस्पॉन्ड करेगा, ये स्टैंडर्ड ट्राइंगल हम लोग ने पहले भी इसको डिस्कस किया हुआ है, ये रूट थ्री माइनस वन को करस्पॉन्ड करेगा। तो रूट थ्री माइनस वन अगर मेरा 7 मीटर को करस्पॉन्ड कर रहा है तो मुझे हाइट अगर निकालना है तो मुझे निकालना है कि 1 किसको करस्पॉन्ड करेगा। तो 1 किसको करस्पॉन्ड करेगा, आप कहोगे seven upon root three minus one. Seven upon root three minus one के करस्पॉन्डिंग अगर वैल्यू निकालनी है आपको तो आप इसको सिंप्लीफाई करोगे अगर, तो ये बनेगा seven into root three plus one, और रूट थ्री प्लस वन को अगर आपने नीचे गुणा किया तो वो थ्री माइनस वन टू बना देगा। आंसर हो गया seven by two into root three plus one, seven by two into root three plus one. तो ये कहाँ से बनेगा आपका ऑप्शन, आपको बने बना आपका D. What is the option? Option is going to be D, seven into root three plus one by two. तो आसान सवाल है, बस ये स्टैंडर्ड जो ट्राइंगल है जो बार बार इस्तेमाल होता है exam में, आपको उसको जानने की जरूरत है कि ये मेरा हो गया ओवरऑल 60 डिग्री, ये 45 डिग्री, 1 1, और आपको पता है कि इफ 30 अपोजिट 1 है तो 60 का अपोजिट क्या होगा, रूट थ्री होगा। तो ये वैल्यू रूट थ्री माइनस वन को करस्पॉन्ड करेगी, और मुझे हाइट निकालना है तो मुझे 1 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू चाहिए, और वो आसानी से आपका निकल गया। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि ए जो है वो 75% कम है बी से, और सी जो है वो 75% है जो ए और बी का अंतर है उसका। कह रहा है सी कितना percentage, C is what percentage more than A. ठीक है, तो ये कैसे निकालेंगे, देखो ध्यान से। आपने कहा कि जो बी है मेरा, ये मेरा बी है, ये अगर 100 है, ए 75% कम है, तो क्या मैं बोलूंगा कि ए मेरा 25 है? यस। और कह रहा है कि जो ए और बी का अंतर है 75, इसका 75% आपका सी है, तो सी इसका भी 75% है, तो मैं सी अगर निकालूंगा तो मैं कहूंगा वो है मेरा three by four of seventy five. हुआ कि नहीं हुआ? क्वेश्चन पूछ रहा है कि सी जो है ए से कितना परसेंट ज्यादा है। अगर मुझे निकालना है कि सी ए से कितना परसेंट ज्यादा है तो आप सीधा सीधा इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको मिलेगा ये 225/4, मिलेगा या नहीं मिलेगा? आप मुझे बताओ कि अगर मैं ए और सी में कोई रिलेशन निकालूं, ए रेशियो सी निकालूं, तो ये 1 अगर होगा, ये 25 इंटू नौ होता है, तो ये 9/4 हुआ कि नहीं हुआ? आप बताओ ए सी से सी ए से कितना परसेंट ज़्यादा है, अगर मुझे ये निकालना है तो आपको पता है कि ये 2.25 के बराबर है, तो ये इससे 1.25 ज़्यादा है। 1.25 ज़्यादा है अगर 1 के बेस पर, तो इसको 125% बोलते हैं। 1 के बेस पे 1.25 is nothing but 125%, which is option A. तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बट आपको अगर सही से आना आता है कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो जल्दी हो जाएगा, वरना आप इस क्वेश्चन में भी कंफ्यूज हो सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक टेस्ट है जिसमें आपके 120 questions हैं दिया हुआ है और कह रहा है अनुराधा ने आंसर किया 65% पहले 60 क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट। बताना है कि what is the percentage of remaining questions does she need to answer correctly to score 75% in the test. देखो इस क्वेश्चन को आप आसानी से मार्क कर सकते हो कि इसका आंसर है बी। इतना जल्दी, बिल्कुल इतना जल्दी। अब क्वेश्चन है कि इतना जल्दी कैसे। देखो 120 questions का मसला है, लिख दिया मैंने। आप कह रहे हैं कि जो पहले 60 सवाल हैं, दो कैटेगरी बना दी, पहले 60 सवाल तो फिर बाकी के 60 सवाल। हम कहेंगे बेसिकली ये वन रेशियो वन में है कि नहीं है। अगर क्वांटिटी रेशियो में देखूं पहले 60 सवाल बाद के 60 सवाल वन रेशियो वन में। आप कह रहे हो कि यहां पर 65% करेक्ट हुआ, यहां पर कितना परसेंट करेक्ट हो कि इनका जो नेट हो वो आपको साफ साफ प्रोवाइडेड है कि 75% है। जब ये वैल्यू वन रेशियो वन में है तो यानी 65 और x का जो सिंपल एवरेज होगा वो 75% होगा। तो ये अगर 65 है और ये 75 है तो ये वैल्यू कितनी होगी, 85 होगी। तभी मिडिल वैल्यू 75 आएगी क्योंकि ये वन रेशियो वन था। अगर ये वन रेशियो वन नहीं होता, ये 60 60 नहीं होता, तो फिर हम रेशियो निकाल के वेटेड एवरेज से सॉल्व कर रहे होते। लेकिन यहां जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि वन रेशियो वन है, सिंपल एवरेज है, तो हम आसानी से बोल सकते हैं कि ये वैल्यू 75%। अगर एवरेज लाना है तो ये भैया 85 होना पड़ेगा। अगर एवरेज की इससे दूरी 10% है यहाँ पर, तो यहाँ पर भी 10% और आगे जाएगा, यानी 85 हो जाएगा। इस स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, कुछ भी कैलकुलेट नहीं करना, सीधे आंसर ऐसे लगा सकते हो। ठीक है, ये सवाल देखो क्या कह रहा है। ये कह रहा है कि ए और बी जो है एक टैंक को 15 मिनट में और 10 मिनट में भर सकते हैं रेस्पेक्टिवली, और कह रहा है जो टैप सी है वो इसको खाली कर सकता है एक्स मिनट में, और कह रहा है अगर तीनों टैप को खोल दिया जाए तो जो टैंक है वो कंप्लीटली 8 मिनट्स में भर जाता है, 8 मिनट ही लगते हैं इसको पूरा भरने में। बताना है कि टैप सी को अगर आप अकेला छोड़ दो, टैप सी को अगर आप अकेला छोड़ दो तो वो 3/8 पार्ट को खाली करने में कितना टाइम लगेगा। That is what they are asking. Three by eight को एम्प्टी करने में कितना टाइम लगेगा, ये आपको कैलकुलेट करना है। देखो यहाँ तीन डेटा मुझे दिख रहा है, एक 15 मिनट दिख रहा है, एक मुझे 10 मिनट दिख रहा है और एक मुझे 8 मिनट्स दिख रहा है। तो इन तीनों वैल्यूज को अगर आप ध्यान से देखो और आप एलसीएम निकालने की कोशिश करो 8, 10 और 15 का, तो आपको जो कॉमन वैल्यू आपको दिखेगी वो दिखेगी कि 120 इनका एलसीएम हो सकता है। तो मैं 120 यूनिट्स मान लेता हूं कि हमारा पूरा जो टैंक है उसकी कैपेसिटी इतनी है। अब ए अगर भर सकता है, आप बताओ, वो भी 15 मिनट में, तो आप कहोगे 8 यूनिट्स आया ए की कैपेसिटी या एफिशिएंसी। बी क्या है, 10 मिनट्स में भर सकता है तो ये 12 आ गया। और सी चूंकि खाली करने वाला टाइप है, एम्प्टी कर सकता है एक्स मिनट्स में, तो इसको तो आप अभी छोड़ दो कि इसकी कैपेसिटी क्या है। तीनों मिला के ये दिया हुआ है क्वेश्चन कि इन्होंने 8 मिनट्स में इसको दिया हुआ है कि भर सकते हैं। तीनों को मिला के अगर 8 मिनट लग रहा है तो मैं अगर इसको 8 से डिवाइड करूं तो मैं सिंपली कहूंगा कि मुझे यहाँ प्लस फिफ्टीन आना चाहिए, तभी fifteen into eight one twenty होगा। और अगर ये 15 आया तो 12 8 कितना हुआ 20, और ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी माइनस पाँच हो गई। सी अगर माइनस पाँच है, अब आप मुझे बताओ कि तीन बटा आठ, क्वेश्चन पूछ रहा है कि तीन बटा आठ खाली करना है 120 का, तो ये वैल्यू कितनी हुई आप बताओ मुझे, 45 यूनिट खाली करना है या नहीं? यस, 45 यूनिट खाली करना है। जो भी लिखा है इसको ध्यान समझो, three by eight of one twenty, tap C को अकेले एम्प्टी करना है तीन बटा आठ पार्ट टैंक का। तो तीन बटा आठ आप कैसे निकालोगे? क्या ये 45 यूनिट आएगा? यस। अब 45 यूनिट को सी की कैपेसिटी से खाली करना है जो कि 5 यूनिट है, तो इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो क्या आपको वैल्यू मिलेगी 9 मिनट की? आप कहोगे यस, इसलिए इसका आंसर कितना हो गया, the correct answer here is 9 minutes. Simple और आसान है, कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए कि इसका 9 मिनट आंसर आने वाला है। That's very easy and you can mark like this. ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। देखिए ये सवाल आपसे क्या कह रहा है, ये सवाल कह रहा है कि आर जो है वो रिमाइंडर है कब, जब 6454, 7306, 8797 को आपने डिवाइड किया है ग्रेटेस्ट नंबर डी से, जहां पर डी कह रहा है एक से बड़ा है, तो हमें बताना है कि जो डी माइनस आर है वो किसके बराबर है। हमने इस तरह का सवाल बहुत सॉल्व किया है, फिर से ये क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या है, 6454 एक नंबर है आपका, एक नंबर है आपका 7306, एक नंबर है आपका 8797, और कह रहा है इसको आपको डिवाइड करना है किस नंबर से, डी से, और आर रिमाइंडर सेम है। मैं आपको ऑलरेडी लॉजिक बता चुका हूं ऐसे questions में क्या होता है कि इनका जो अंतर होता है वो निकालना होता है पहले। सो, इनका अगर अंतर आप निकालने जाओगे तो यहाँ पर बहुत ध्यान से देखना, 54 है या जीरो छः है, तो आपको 46 और 6 लगेगा 52, और साथ ही साथ यहाँ पर कितना लगेगा आपको 65 के बाद 852। 73 और 87 आपका कितना हो गया, this value is going to be 14, और 6 और 97 आपका हो गया 91। अब मुझे इन दोनों नंबर्स के बारे में कोशिश करनी है कि इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होगा। अब ध्यान से देखो, जो 852 में एक 52 दिख रहा है, यहाँ एक 91 दिख रहा है, आपको तुरंत ही हिंट मिलेगी कि इस नंबर का लेना देना 13 से हो सकता है। तो अगर इस नंबर का 13 से लेना देना हो सकता है तो आप कहोगे इस नंबर को, ये भी मुझे दिख रहा है कि ये 4 से डिवाइड हो रहा है, 52 है तो 4 से डिवाइड होगा, तो ये 4 इंटू दो सौ तेरह आपका मिलेगा यहाँ पर। और ये जो नंबर है ये मुझे दिख रहा है 7 इंटू दो सौ तेरह है। फिर इन दोनों का एच सी एफ कितना हो गया 213। तो इसका मतलब ये होता है कि ये 213 वो नंबर है कि उससे अगर मैं इन तीनों को डिवाइड करूंगा तो मुझे जो रिमाइंडर है वो क्या मिलेगा, सेम मिलेगा। पर क्वेश्चन में मुझसे ये नहीं पूछा है कि what is H C F, question मुझसे पूछ रहा है कि तुम ये बता दो कि आपका d माइनस आर क्या है, where r is the remainder. तो अब मुझे पता करना पड़ेगा कि किसी भी एक नंबर को डिवाइड करने पे जो वो आर रिमाइंडर सब में आ रहा है तो वो आर की वैल्यू क्या है। तो कैसे निकालूँगा मैं? मैं इसके करीब जाने की कोशिश करता हूं, तो मैं कहूंगा 213 को आप सीधे 30 से मल्टीप्लाई करो तो ये वैल्यू आ जाएगी 6390। 6390 पर क्या ये 6390 है? नहीं, ये 6454 है। तो आप खुद देखो कि अगर 30 टाइम्स ले जाओगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, आपको अगर रिमाइंडर आ रहा है मेरा 64, इनको माइनस करो, 64 रिमाइंडर आया। आर की वैल्यू कितनी हो गई आपकी 64। अगर आर 64 हो गया तो डी माइनस आर निकालना है तो ये हो गया 213 माइनस चौंसठ, क्या वैल्यू आपको दिख रही है कि एक सौ उनचास के बराबर है? यस, तो आपका जो सही उत्तर हो गया इस केस में वो क्या हो गया आपका option D, that is 149। इस तरह के क्वेश्चन ना कंटिन्यूअसली रिपीट हुए हैं CPO के पेपर में। जैसे लास्ट ईयर एक था ना डिविजिबिलिटी बाई 88 वाला सवाल, डिविजिबिलिटी बाई 72 वाला सवाल, उस तरह से ये सवाल बार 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 रिपीट हुआ है। इसलिए संभावना है कि सीजीएल के पेपर में एक सवाल ये आने वाला है, इसलिए इसकी अच्छे से तैयारी कर लो। हर तरह के सवाल मैंने करा दिए हैं, कभी डी प्लस आर पूछा है, कभी आर पूछा है, कभी डी पूछा है, सब निकाल सकते हो अगर ये लॉजिक आपको क्लियर है तो। ये सवाल देखिए, कह रहा है पाइप ए और बी जो हैं वो एम्प्टी कर सकते हैं एक भरे हुए टैंक को कितने देर में, 18 घंटे में और 24 घंटे में। कह रहा है कि पाइप सी अकेले इसको 36 आवर्स में खाली कर सकता है, ठीक है, सॉरी भर सकता है, दो खाली करने वाले हैं, एक भर सकता है। कह रहा है कि फाइव बाई सिक्स टैंक का फुल है और ऑल थ्री पाइप्स को एक साथ अगर हम खोल दें तो बताना है कि कितने टाइम में जो टैंक है हमारा वो एम्प्टी हो जाएगा। यानी हमें फाइव बाई सिक्स को एम्प्टी कराना है, ये ध्यान रखना, फाइव बाई सिक्स को मुझे एम्प्टी कराना है। आप बताओ ये जो वैल्यू दी है आपको 18, 24 और 36, यही तीन वैल्यू दिख रही है मेरी, ए बी और सी, ये फिलिंग है, बाकी ये दोनों क्या है, खाली करने वाले हैं। अब इन तीनों का एलसीएम आपको पता है क्या है, 72 यूनिट्स हो सकता है। सो अगर ये 72 यूनिट्स हो सकता है श्रीमान जी, तो जरा ध्यान से बताओ ये क्या होगा, माइनस फोर, ये क्या होगा, माइनस थ्री, ये क्या होगा, प्लस टू होगा या नहीं होगा। अब ये अगर 72 यूनिट है तो पाँच बटे छः बहत्तर का कितना हो गया, आप कहोगे 60 यूनिट हो गया। अब 60 यूनिट को मुझे खाली कराना है, इन तीनों को अगर कंबाइन कर लो आप तो कितना आएगा वैल्यू आपको, 5 मिलेगा, और अगर 5 मिलेगा तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, this value will be 12 minutes. Answer क्या हो गया आपका, डी। ठीक है, बहुत ही सीधा आसान है, बहुत आसान सवाल हुआ। कैसे हुआ फिर से बताता हूँ। तीन वैल्यू जो दिख रही है 18, 24, 36, इनका एलसीएम कितना हो गया 72, five by six of 72 is 60, और इसके बाद हमने निकाल लिया एबीसी की एफिशिएंसी माइनस फोर माइनस थ्री प्लस टू, इन दोनों का नेट निकाल लिया 5 हुआ, five sixty by five is equal to twelve. आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं इस सवाल में।
अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है कि three cot square theta minus cos square theta is equal to one minus sine square theta, बताओ क्या है। देखो जैसे ये क्वेश्चन देखा आपने, आपको लिखना क्या है, थ्री कॉट स्क्वायर थीटा, उधर one minus sine square theta क्या होगा, कॉस स्क्वायर थीटा, और यहाँ से थ्री कॉस स्क्वायर थीटा जाएगा तो ये बन जाएगा फोर कॉस स्क्वायर थीटा, बनेगा या नहीं? आपको बताइए कॉस बटा साइन होगा, साइन उधर जाएगा, कॉस कॉस कैंसिल हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा आपका कितना आ गया three upon four, sine theta कितना आ गया रूट थ्री बाई टू, तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई आपकी सिक्सटी डिग्री आ गई। आंसर क्या हो गया आपका बी। ठीक है, बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि कॉम्प्लेक्स है। आप ये सोच रहे होगे कि मैंने यहाँ plus minus root three by two क्यों नहीं लिखा, एक्चुअल में साइन स्क्वायर थीटा अगर थ्री बाई फोर है तो it must be plus minus three by two root three by two. ये इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि थीटा की वैल्यू पहले दिया है जीरो से नब्बे के बीच में, जीरो से नब्बे के बीच में जो साइन होता है वो पॉजिटिव ही होता है, इसलिए मैंने नेगेटिव वैल्यू को नहीं लिखा है। Answer will be theta is equal to sixty degree. Coming next, ये सवाल देखो, ये कह रहा है आपसे x cube plus one by x cube minus k का whole square plus x plus one by x minus p का होल स्क्वायर बराबर जीरो है, तो बताना है के एंड पी आपके रियल नंबर्स हैं, जहां पर एक्स जीरो के बराबर नहीं है तो के अपॉन पी किसके बराबर है। अच्छा आंसर क्या है, के अपॉन पी जब आप निकाल रहे हो तो कहीं भी एक्स दिख रहा है क्या? नहीं, ऑप्शंस में एक्स कहीं नहीं दिख रहा है। इसका मतलब यह हो गया कि के अपॉन पी की वैल्यू एक्स पे डिपेंडेंट नहीं है। क्या हो गया आपका कि के अपॉन पी की वैल्यू एक्स पे डिपेंडेंट नहीं है। सो, आप x की वैल्यू मान सकते हो कुछ भी। क्या मैं जीरो मान सकता हूं? नहीं। जीरो मानने पे वन अपॉन एक्स अनडिफाइंड होगा तो x मैं वन ले सकता हूं। अब आप अगर आपने इसको वन लिया तो आप बताओ क्या बनेगा आपका, आपका बनेगा टू माइनस के का whole square plus two minus p का होल स्क्वायर बराबर जीरो। जब भी something square plus something square zero होता है तो ये अलग अलग जीरो होने चाहिए। के की वैल्यू टू आ गई, पी की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई। सो क्या आपका के अपॉन पी वन के बराबर हो गया? यस। के अपॉन पी अगर वन के बराबर हो गया तो आप देखो किस ऑप्शन में पी की वैल्यू टू रखने पे वन आंसर आ रहा है। क्या यहाँ आ रहा है? नहीं। क्या यहाँ आ रहा है? नहीं। क्या यहाँ आ रहा है? नहीं। क्या यहाँ आ रहा है? यस, सॉरी डी में आ रहा है। पी की वैल्यू टू रखने पे वन आ रहा है, that is answer D. So D is correct. तरीका नंबर एक। दूसरा तरीका देखो इस क्वेश्चन को करने का क्या होगा। देखो हमेशा ध्यान रखो फॉर रियल नंबर्स, जब भी दो नंबर्स ऐसे हों फॉर रियल नंबर्स जिनका सम स्क्वायर्स का अगर जीरो है तो ये तभी हो सकता है जब ए भी जीरो हो और बी भी zero. That is the only possibility. Sum of two numbers का स्क्वायर अगर जीरो के बराबर है, जहां पर ये दिया हो कि हमारे ये इंडिविजुअल नंबर जीरो नहीं है, sorry A square plus B square का सम जीरो तभी हो सकता है रियल नंबर के लिए जब ए और बी अलग अलग जीरो, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि दोनों पॉजिटिव होते हैं। तो वहां से आप ऐसे भी देख सकते हो कि पहला टर्म अगर जीरो करोगे तो x cube plus one upon x cube आपका के के बराबर आ जाएगा, x plus one upon x अगर आप निकालते हो तो वो वैल्यू आपकी पी के बराबर आ जाएगी। अब आप मुझे बताओ कि अगर आपको x plus one by x मालूम है और ये निकालना होता है तो आप कैसे निकालते हो? आप कहोगे ये वैल्यू होगी p minus p cube this minus three p, होगा या नहीं होगा? कुछ ऐसा ही करते हो।
P cube minus three P is equal to K हो जाएगा। अब एक पी निकाल के इधर डाल दो, सो के अपॉन पी क्या आ गया आपका, पी स्क्वायर माइनस थ्री। तो आप ट्रेडिशनली भी करोगे तो तुरंत आंसर आ जाएगा, और अगर ट्रेडिशनली ना करके आप वैल्यू को रखोगे कि let's put x is equal to one, मेरे ख्याल से ज़्यादा आसान वही है कि x is equal to one रख लो, सीधा सबको दिख जाएगा और क्वेश्चन तुरंत आ जाएगा। ये फॉर्मूला आपको जानने की भी ज़रूरत नहीं है। सो, ऐसा नहीं कि ये फॉर्मूला नहीं आना चाहिए, बहुत सिंपल फॉर्मूला है, बट स्टिल मैं कह रहा हूँ कि हर बार ऐसा ज़रूरी नहीं कि फॉर्मूला आएगा तो ही सवाल होगा। कुछ नए सवाल ऐसे बन सकते हैं जो शायद फॉर्मूला आपको पता ना हो, पर आप आंसर निकाल सकते हो by putting variable to a certain value. ये सवाल देखो, ये सवाल भी CPO को बहुत पसंद आया है, आपके exam में आ सकता है, ध्यान रखना। कई बार रिपीट किया इन्होंने। कह रहे हैं एक्स की power four plus x square y square plus y square अगर 133 के बराबर है और दूसरा टर्म दिया हुआ है x square minus x y plus y square सात के बराबर है, तो एक्स वाई की वैल्यू क्या होगी। अब देखो एक्स वाई की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो मैंने आपको बताया था एक तरीका ये हो सकता है कि मैं इसकी वैल्यू डाल दूं, फिट करके देखूं क्या पॉसिबिलिटी है। आप मुझे बताओ कि जब यहां पर आपको 133 दिख रहा है तो इसके नियरेस्ट कौन सा स्क्वायर तुम जानते हो? आप कहोगे कि इसके नियरेस्ट जो स्क्वायर मैं जानता हूं वो बहुत सारी पॉसिबिलिटी है, 100 हो सकता है, जहां पर एक्स और वाई को मैं इंटीजर लूंगा, क्योंकि देखो प्रोडक्ट क्या है, इंटीजर है तो नॉर्मली इंटीजर होगा। अब देखो एक वैल्यू आप ध्यान से देखना, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं 2 की पावर 4 प्लस यहां पर मैं लिख रहा हूं 3 की पावर 4, 3 की पावर 4 एक्चुअली 81 के बराबर हो रहा है, ये वैल्यू 16 के बराबर हो रही है। अब जरा देखो 81 और 16 कितना हुआ, 97, और यहां पर अगर मैं वैल्यू लिख रहा हूं एक्स स्क्वायर यानी 4, वाई स्क्वायर यानी 9, 36, तो 197 प्लस 36 आपका कितना आ रहा है, 133 आ रहा है। इसका मतलब यहां तो ये बैठ गया, वहां पर जाके देखो बैठ रहा है क्या, तो यहां एक्स स्क्वायर की जगह आपको क्या लिखना है, you can put 4 minus दो तिहाई छः प्लस तीन तरीका नौ, नौ चार तेरह माइनस छः सात बन रहा है, यस, यानी यही वैल्यूज हैं, right. But this is again number crunching and guess, maybe आपको टाइम लगे, मुझे नहीं लगता है because I am good in numbers, तो मैं आपके लिए तरीका भी बताऊंगा। अब जैसे आपने गेस कर लिया एक्स और वाई की वैल्यू, आंसर क्या हो गया, एक्स इंटू वाई का प्रोडक्ट हो गया 6। तरीका नंबर 1। लेट्स गो टू तरीका नंबर 2। तरीका नंबर 2 का मैंने आपको पूरा प्रोसेस समझाया हुआ है कि x की power 4 plus x square y square plus y की पावर 4 जो होता है, इसका फैक्टराइजेशन अगर आप करोगे तो वो है x square plus x y plus y square into into क्या होता है, x square minus x y plus y square, ये फैक्टराइजेशन होता है। अब आपको ये वैल्यू पता है कि ये वैल्यू आपको दिया है 133 गिवन है, आपको ये वैल्यू कितना दिया हुआ है, ये वैल्यू आपको दिया हुआ है कि 7 दिया हुआ है। क्लियर है कि नहीं है? तो ये वैल्यू निकल गई कि नहीं, ये वैल्यू कितनी होगी जरा बताओ, ओके जल्दी बताओ, ये वैल्यू कितनी है आपकी, क्या ये वैल्यू आपको 19 दिख रही है?
Okay, that is very simple. ये वैल्यू 19 आ गई। अब एक 19 एक 7 है और अगर आप इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना मिल रहा है आपको, जरा बताओ, टू एक्स वाई बारह मिल रहा है, तो क्या एक्स इंटू वाई आपका 6 हो गया? यस। तो आपको ये समझना जरूरी है कि ये फैक्टराइजेशन आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इस फैक्टराइजेशन को जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी एक क्वेश्चन CPO के शिफ्ट में ही आया हुआ है जिसमें ये वैल्यू फ्रैक्शन में दी हुई है, और जब ये वैल्यू फ्रैक्शन में दी होगी ना तो आप शायद तुरंत इसकी इंटीजर वैल्यूज डाल के इसको गेस नहीं कर पाएंगे, right. So what is important is that to know this formula also, कि ये फैक्टराइजेशन आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार रिपीट हुआ है, आपके exam में भी आ सकता है। देखिए अगला सवाल क्या है, ये कह रहा है tan square 48 minus cosec square 42 plus cosec और सेक। देखो ये सबसे पहले मैं इनको देखना चाहता हूं, मैं इसलिए देखना चाहता हूं, ध्यान से देखो कि कोसेक 67 प्लस थीटा और ये सेक 23 माइनस थीटा, इनका सम देखना, क्या जो अंदर कोसेक के लिखा हुआ है और जो सेक के लिखा हुआ है ये 90 डिग्री है? यस। जब भी कोसेक के अंदर जो कुछ लिखा है और सेक के अंदर जो कुछ लिखा है, अगर इनका सम 90 डिग्री होता है तो ये दोनों वैल्यूज क्या होती हैं आपस में बराबर होती हैं, तो ये दोनों कट गए, ये दोनों बराबर है, कैंसिल आउट हो गए। अब tan स्क्वायर 48 जो आपको सबसे पहले दिया हुआ है, tan square 48 degree minus जो कोसेक स्क्वायर 42 डिग्री है, इसको मैं सेक स्क्वायर 48 डिग्री लिख सकता हूं, और जैसे मैं लिखूंगा मुझे पता है वैल्यू माइनस वन होती है, आइडेंटिटी है, ठीक है, कि tan square 48 degree minus sec square 48 degree is equal to minus one, क्योंकि sec square theta minus tan square theta क्या होता है, 1 होता है। तो सिंपल है, कुछ भी सवाल में ऐसा दम नहीं था, आसानी से आप इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। ऑलराइट, चलें आगे बढ़े। यस, देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आपको एक गिवन एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है। इस तरह के questions भी बार बार रिपीट हुए हैं, तो बहुत सिंपल है, कुछ दिक्कत नहीं होगी। देखो यहाँ पर ये सिक्स रूट टू है, सिक्स रूट टू को मैं ऐसे सोच सकता हूँ ना कि two into three into root two, yes. अब ध्यान से देखो ये वैल्यू क्या है आपकी, ये वैल्यू है आपकी two square plus three square, नौ दो ग्यारह। तो मैं इसको अगर बाहर निकालूंगा तो ये सब बनेगा रूट नाइन माइनस टू, और इसके साथ ये basically root three minus root two का होल स्क्वायर है, इसका स्क्वायर जब करोगे तो यही मिलेगा, ठीक है। जब आपने ये लिख लिया, अब अगला टास्क आपका क्या है, क्या आपको दिख रहा है ये सही लिखा है मैंने? नहीं, सॉरी ऐसा नहीं है। ये वैल्यू है आपकी three minus three minus root two का होल स्क्वायर, तब बनेगा नौ और दो ग्यारह माइनस सिक्स रूट टू। अब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो नौ माइनस छः कितना हो गया, तीन प्लस दो रूट दो, तो ये वैल्यू बेसिकली क्या है, two into one into root two. आप खुद यहाँ ध्यान से देखो, this is one plus root two का होल स्क्वायर टू। सो आप बाहर निकालोगे तो ये बनेगा रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर, तो ये बाहर आ जाएगा, तो ये वैल्यू है वन पॉइंट फोर, आंसर हो गया सी टू पॉइंट फोर। इस तरह के सवाल भी बार बार exam में आए, मेक श्योर कि आपको ये समझ में आए क्योंकि ये क्वेश्चन दोबारा आ सकते हैं, ठीक है, क्लियर। अगला सवाल देखो सवाल कर रहा है कि दो कॉर्ड हैं आपकी ए बी और सी डी और वो इंटरसेक्ट कर रही है पी पॉइंट पे इंटरनली, और कह रहा है ए पी आपका 3.5 है, पी सी आपका 5 है, डी पी आपका 7 है, तो आपको बताना है कि पी बी का मेजर होगा क्या। आंसर आसान है, 10 सेंटीमीटर है। मैंने क्या देखा कितना जल्दी लगा दिया वो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। देखो यहाँ पर जो वैल्यू दी है आपको ए बी और एक वैल्यू आपको दिया है सी डी, और ये पॉइंट आपको क्या दिया हुआ है पी। देखो ध्यान से यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ये वैल्यू आपको दिया है 3.5 और आपको यहाँ पर पी बी भी प्रोवाइडेड नहीं है, पी बी निकालना है। आपको पी सी दिया हुआ है 5 और आपको डी पी दिया हुआ है 7। आपको पता है ना कि P A into P B is equal to P C into P D होता है। ये यहाँ 3.5 है, यहाँ पर उसके करस्पॉन्डिंग एक वैल्यू 7 है, दुगना है कि नहीं है, ध्यान से देखो, क्लियर। तो यहाँ पर जो वैल्यू आपकी 5 है, मुझे बैलेंस आउट करने के लिए यहाँ डबल चाहिए, तब ये 35 बनेगा, ये 35 बनेगा। तो वही है P A into P B is equal to P C into P D लगाओगे आप तो आंसर 10 सेंटीमीटर आ जाएगा बिना किसी समस्या और परेशानी के, कोई तकलीफ आपको नहीं होने वाली है। Look at this question. ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो मार्क प्राइस है एक वॉशिंग मशीन का, वो आपको दिया हुआ है कि वो बहत्तर सौ रुपये है, और कह रहा है अगर इसको हमने पचपन सौ बारह दशमलव पाँच, five five one two point five में बेचा है, दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए हैं एक्स परसेंट के, तो बताना है कि एक्स की वैल्यू क्या है, what is the value of X. तो देखो कैसे आप इस क्वेश्चन को समझोगे। दो सक्सेसिव डिस्काउंट आपने दे दिए और कह रहा है ये कोई बहत्तर सौ का सामान है और ये सामान आपने कितने में बेचा, five five one two point five. जिसने मेरा परसेंटेज देखा है वो आसानी से समझेगा। लेट्स से मैंने बोला कि दोनों स्टेप पे मल्टीप्लाइंग फैक्टर एम है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर मैंने क्या बोला, दोनों स्टेप पे एम है। जो भी एक्स परसेंट का डिक्रीज है उसके करस्पॉन्डिंग कोई ना कोई मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा जो मुझे पता नहीं है, तो मैंने उसको एम बोल दिया। तो आपको ये पता है कि एम स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, ये होगी पचपन सौ बारह दशमलव पाँच डिवाइडेड बाई सेवेंटी टू हंड्रेड होगा या नहीं होगा। अब मुझे अगर एम निकालना है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकालना है, तो क्या मैं इसको स्क्वायर रूट लेने की कोशिश करूंगा। स्क्वायर रूट लेने के पहले मुझे पता है कि ये 72 का मैं डबल करूंगा। क्यों करूंगा मैं आपको अभी समझाता हूं, क्योंकि 72 का डबल 144 होता है, स्क्वायर रूट आसान हो जाएगा और यहाँ से 0.5 गायब हो जाएगा। 5512 अगर मैं लूंगा तो ये मेरा बनेगा 11025, ऐसे लिख सकता हूं मैं। अब देखो m की वैल्यू अगर मैंने निकाला तो आपको पता है डिनोमिनेटर में आपका आ गया 120, 120 का स्क्वायर है और न्यूमरेटर को ध्यान से देखना, 110 25 का अगर मुझे स्क्वायर रूट निकालना है तो आपको पता है जब भी किसी नंबर के अंत में 5 होता है तो उसके स्क्वायर में 25 आता है, तो मुझे पता है कि यहाँ 5 आ जाएगा। और ये दो कंसेक्यूटिव नंबर्स का प्रोडक्ट होता है दस इंटू ग्यारह, तो ये वैल्यू हो गई दस, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच का स्क्वायर होता है एक सौ दस पच्चीस। वैसे भी मुझे मालूम है, अगर आपको ध्यान हो कि 10.25% कब बढ़ता है, जब किसी वैल्यू को 5% दो बार बढ़ाया जाता है, इसलिए 105 वहां से भी आएगा। मल्टीप्लाइंग फैक्टर अगर ये है तो आप कहोगे इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं हम।
किस वैल्यू से इसको आप डिवाइड करोगे जरा बताओ। अगर मेरे सामने 105 लिखा है तो क्या 15 से डिवाइड करूं? पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। अगर मल्टीप्लाइंग फैक्टर कभी भी सेवन बाई एट होता है तो आपको पता है ये वन बाई एट से डिक्रीज हुआ है, और वन बाई एट का जो डिक्रीज होता है ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट कहलाता है। तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट कहाँ दिया हुआ है? Option B. देखो कितना सिंप्लीफाइड तरीके से एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया, वरना इसी क्वेश्चन को आप बोलोगे कि बहुत ही हाईली कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, जो कि बिल्कुल नहीं है। हमने क्या बोला कि दो स्टेप पे अगर एक्स परसेंट का डिक्रीज है तो it is simply equal to multiplying factor का होल स्क्वायर। देन मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि ये वैल्यू किसके बराबर है, पचपन सौ बारह दशमलव पाँच डिवाइडेड बाई बहत्तर सौ। देन इसका डबल कर लो, एक सौ दस पच्चीस बटे एक सौ चौवालीस डबल जीरो। एम की वैल्यू हो गई एक सौ पाँच बटे एक सौ बीस सिंप्लीफाई करके, और जो कि सेवन बाई एट है, सेवन बाई एट का मतलब एक बटा आठ का डिक्रीज यानी साढ़े बारह परसेंट का डिक्रीज। आंसर हो गया आपका बी। क्लियर। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल आपसे क्या कह रहा है? अगला सवाल कह रहा है कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट है एक सर्टेन सम पर दो साल के लिए वो दस परसेंट पर एनम अगर आपने लिया है तो वो पंद्रह सौ बाईस दशमलव पाँच है। तो इंटरेस्ट को एनुअली कंपाउंड किया गया है, आपको बताना है कि वो सम कितना होगा। दस परसेंट की दर से अगर दो साल का मसला है तो कितना कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा भैया? इक्कीस परसेंट मिलेगा। सो आप कहोगे इक्कीस परसेंट की जो वैल्यू है वो मुझे दी है पंद्रह सौ बाईस दशमलव पाँच, है कि नहीं है? ये मेरी इक्कीस परसेंट की वैल्यू है। मुझे क्या निकालना है? मुझे निकालना है यहां से चल के मुझे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। अब आप अगर इक्कीस से डिवाइड करने जाओगे तो आपको एक चीज़ तो साफ साफ दिख गई कि जो आंसर है वो ये नहीं होगा। ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि मेरा जो आंसर है पंद्रह सौ बाईस दशमलव पाँच है, अगर मैं इसको सात हज़ार से गुणा करूंगा तो आपको पता है कितना होगा, वन फोर्टी सेवन आएगा। लेकिन मुझे पंद्रह सौ बाईस चाहिए तो I need more than that. Clear. अब सवाल ये है कि ये वैल्यू एग्जैक्टली क्या होगी। अब देखो यहां पर आप खुद मुझे बताओ कि ये जो वैल्यू आपके सामने लिखी हुई है, ये जो वैल्यू आपको लिखी हुई है, ये कैसे निकलेगा? एक ऑप्शन है आपका आप सेवेंटी फाइव हंड्रेड, कुछ ऑप्शंस उसके बीच में है। What option is correct, try to understand. मैं आपको बताता हूं। आप मुझे बताओ कि इक्कीस गुणे अगर पचहत्तर आप निकालते हो तो कितना मिलेगा? आप कहोगे इक्कीस इंटू सात तो आपका हो गया एक सौ सैंतालीस, और इक्कीस इंटू पाँच कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका एक सौ पाँच। अगर आप इसको जोड़ोगे तो आपको मिलता है वन फाइव सेवन फाइव, मिलता है नहीं मिलता? क्या ये है? नहीं, ये भी नहीं है। सो आंसर आपका ये भी करेक्ट नहीं है। मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या आंसर सही हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। अब ये दो ऑप्शंस जो आपके बाकी हैं, मैं एक्चुअली आपको बताऊंगा कि आंसर आप कैसे तुरंत मार्क कर सकते थे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आपको अगर ये दो ऑप्शंस मेरे सामने हैं, ठीक है, इसमें करेक्ट क्या है, ए ऑप्शन है, और ये आप डायरेक्टली मार्क कर सकते थे। मैं बता रहा हूं कैसे। यही होता है लॉजिक, अगर आप अप्लाई करोगे तो क्वेश्चन में कुछ भी सॉल्व नहीं करना पड़ेगा। आप मुझे एक बताओ, किसी भी नंबर का अगर मैं इक्कीस परसेंट निकालता हूं और उस नंबर में पॉइंट फाइव लास्ट में आ रहा है, क्या 100% के अंत में दो जीरो आ सकता है? अगर किसी नंबर के 100% में लास्ट में दो जीरोज आ गया तो 1% इंटीजर हो जाएगा, और 1% अगर इंटीजर हुआ तो 21 से गुणा करने पे इंटीजर रहेगा कि नहीं? अगर मुझे नंबर डेसिमल में चाहिए 21% तो 100% के अंत में जीरो जीरो नहीं हो सकता है दो। ऑप्शन ए के अलावा कुछ भी संभव नहीं है। ए का सही होना इसकी मजबूरी है। Try to understand this logic that I am trying to say. मैं आपसे ये कह रहा हूं कि अगर किसी नंबर का 100% मैंने निकाला और वो कुछ ऐसा आया सेवन एक्स जीरो जीरो टाइप का, अगर लास्ट में दो जीरो जीरो आ गए तो वन परसेंटेज क्या हो जाएगा, सेवन एक्स हो जाएगा इंटीजर। तो 21 से गुणा करोगे तो क्या डेसिमल आ जाएगा? कभी नहीं आएगा। इसलिए मैंने बोला आपको कि आंसर ए के अलावा कुछ नहीं हो सकता। इस तरह से ऑप्शन यहां दिए हुए हैं। अदरवाइज आप क्या करना है, आप डिवाइड करके सॉल्व कर लो, मुझे कोई तकलीफ नहीं है। You can divide and figure out, है ना। आप करोगे इक्कीस इंटू सात करोगे एक सौ सैंतालीस हो गया, और फिर पाँच हो गया बावन, इक्कीस दुना आपका बयालीस हो गया, फिर एक सौ पाँच है तो पाँच आ गया। ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, डिवाइड करके सॉल्व कर लो, या फिर आप इस तरीके से कर लो कि सीधे डेसिमल होना चाहिए तो ए के अलावा कुछ सही नहीं हो सकता। ठीक है, ये सवाल देखो, देखो ये सवाल कह रहा है आपसे कि जो रेडियस है और हाइट है एक राइट सर्कुलर कोन की, राइट सर्कुलर कोन, कोन की बात कर रहा है, वो आपको दिया है कि वन रेशियो टू पॉइंट फोर है, और कह रहा है अगर इसका कर्व्ड सरफेस एरिया आपको पच्चीस सौ दो दशमलव पाँच दिया हुआ है, curved surface area pi R L होता है, बताना है कि वॉल्यूम क्या है। अब देखो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है आपकी वो है रेश, रेडियस और हाइट का ratio, one ratio two point four, one ratio two point four. ये देख के आप घबरा जाओगे, पर आपको डरना नहीं। इस रेशियो को मैं रीफ्रेम कर रहा हूं पाँच बारह, और जैसे ही ये रीफ्रेम करूंगा आपको कुछ समझ में आएगा इंटरेस्टिंग। वो ये है कि रेडियस अगर पाँच है, हाइट अगर बारह है, तो कर्व्ड साइड कितनी हो गई, तेरह हो गई। तो ये जो वन रेशियो टू पॉइंट फोर दिया हुआ है ना, डरना नहीं है इससे, you can change it to the correct ratio पाँच बारह। तो आपको कर्व्ड हाइट मिल गई कितना, तेरह मिल गई। अब देखो ये क्या दिया हुआ है इन्होंने, इन्होंने दिया है पाई आर एल, इसकी वैल्यू आपको क्या दी हुई है, पच्चीस सौ दो दशमलव पाँच। तो अब देखना ध्यान से, मैं कहूँगा ये फाइव एक्स है, ये ट्वेल्व एक्स है, ये थर्टीन एक्स है। अब देखो पाई की जगह पाई रहने दो, आर क्या है आपका, आप कहोगे फाइव एक्स है, ये आपका आर। एल क्या है आपका, एल है आपका थर्टीन एक्स, और ये वैल्यू कितनी है पच्चीस सौ दो दशमलव पाँच, लिख लो ऐसे ही। आप कहोगे ये हो गया पाई एक्स स्क्वायर, मैं यहाँ ले आऊँगा, और ये वैल्यू हो गई इंटू सिक्सटी फाइव, ये वैल्यू है पच्चीस सौ दो दशमलव पाँच। ठीक है, अब मैं डिवाइड करने जा रहा हूँ पैंसठ से, तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि अगर मैं पैंसठ इंटू चार जाऊँगा, राइट, पैंसठ इंटू चालीस एक्चुअली not चार, तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, छब्बीस सौ हो गई। पर आपको पता है कि छब्बीस सौ नहीं चाहिए, आपको नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव कम चाहिए छब्बीस सौ से। अब नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव को ध्यान से देखो, पैंसठ इंटू एक पैंसठ होता है, और पैंसठ इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव और ले लो तो इसका आधा बत्तीस दशमलव पाँच जोड़ दो, तो पैंसठ गुणे एक दशमलव पाँच अगर करोगे तो नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव आएगा। तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसमें नाइन्टी सेवन पॉइंट फाइव अगर माइनस किया मैंने तो चालीस गुना ये था, एक दशमलव पाँच गुना माइनस किया, तो अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा पैंसठ से तो मुझे मिलेगा थर्टी एट पॉइंट फाइव। और जब ये मिलेगा तो थोड़ा खुश हो जाना, क्योंकि पाई इंटू एक्स स्क्वायर अब तुम कह रहे हो कि थर्टी एट पॉइंट फाइव है, आपको पता है ये वैल्यू क्या है, ये एक सौ चौवन का एक चौथाई है। पाई एक्स स्क्वायर अगर एक सौ चौवन का एक चौथाई आता है तो एक्स की वैल्यू होता है half of the actual seven. Seven होता तो एक सौ चौवन आता, यहाँ पर वैल्यू क्या आई थर्टी एट पॉइंट फाइव जो कि एक चौथाई है, इसका मतलब एक्स की वैल्यू सेवन बाई टू हो गई। पाई इंटू एक्स स्क्वायर अगर एक सौ चौवन होता तो एक्स सेवन होता, थर्टी एट पॉइंट एक्स की वैल्यू सेवन बाई टू आ गई। ये कितना मजेदार और कितना आसान हो गया। जैसे ही एक्स की वैल्यू सेवन बाई टू आ गई, अब मुझे सॉल्व करना है जो कुछ इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इस कोन का आपसे पूछ रहा है कि वॉल्यूम क्या होगा, तो आप कहोगे ये होगा one by three into pi into R square. R square कितना हो गया पचपन x square into H, H आपको पता है क्या है बारह है, तो ये हो गया आपका बारह एक्स। अब आप मुझे खुद बताओ, ये तीन से अगर आप डिवाइड करोगे यहाँ पर तो ये वैल्यू तो हो गई फोर, हो गई कि नहीं हो गई? तो आपको अल्टीमेट जो वैल्यू यहाँ पर मिलती हुई दिख रही होगी, ये मिल रही होगी hundred pi x cube. Are you getting it और नॉट? यही मिल रहा है आपका। सो आप कहोगे पाई इंटू एक्स स्क्वायर तो मुझे क्लियर है कि थर्टी एट पॉइंट फाइव है, ठीक है। सो अब मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको हंड्रेड इंटू थर्टी एट पॉइंट फाइव और एक एक्स अभी और भी है वो है सात बटे दो, है ना, सात बटे दो। तो कुल मिला के ये वैल्यू मेरी कितनी हो गई आपकी, हो गई अड़तीस सौ पचास, अड़तीस सौ पचास into into seven by two, ठीक है, that is what I am getting. तो दो से अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा तो ये वैल्यू ध्यान से देखो कितना हो गया उन्नीस सौ पच्चीस। उन्नीस सौ पच्चीस को अगर सात से गुणा करूंगा तो इसके अलावा कुछ नहीं आ सकता है, क्योंकि डेफिनेटली वैल्यू मेरी सेवन थाउजेंड से ज़्यादा हो गई, सॉरी मतलब टेन थाउजेंड से ज़्यादा हो गई, तो यही आंसर हो सकता है तेरह हज़ार चार सौ पचहत्तर। आप चाहो तो मल्टीप्लाई कर लो, ये हो जाएगा सीधे सात दूनी दो हज़ार से मल्टीप्लाई करोगे चौदह हज़ार हो जाएगा, into seventy five into seven जो कि हो गया आपका पाँच सौ पच्चीस। पाँच सौ पच्चीस माइनस कर लो, आंसर यही आ जाएगा, डी ऑप्शन। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन है इस क्वेश्चन में, बट अगर आपको राइट कैलकुलेशन का तरीका पता है then it will not be difficult. But इस क्वेश्चन में मैं वही कहूँगा वन रेशियो टू पॉइंट फोर का एक बेहतर इस्तेमाल करना है, आपको समझना है कि ये पाँच बारह तेरह वाली बात कर रहा है, then pi R L use करके आपको एक्स निकालना है, एक्स निकालने के बाद फिर वॉल्यूम में रखना है। थोड़ा कैलकुलेशन है, बट अदरवाइज क्वेश्चन में ऐसा कुछ कॉन्सेप्चुअल बहुत ज़्यादा नहीं है जो आपको परेशान कर पाएगा। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक बोट है, उसको चार घंटे लगते हैं एक प्लेस x से y जाने में और y से x वापस भी आना है। और कह रहा है जो डिस्टेंस है x से y वो 10.5 किलोमीटर आपको दिया हुआ है। तो बताना है कि जो स्पीड है अगर करंट की वो 9 किलोमीटर पर आ रहा है तो आपको बताना है कि जो बोट की स्पीड है वो कितनी है। देखो ध्यान से 10.5 ये गया डाउन स्ट्रीम, 10.5 ये वापस आया अप स्ट्रीम, और ये वैल्यू कितनी है 4 घंटे। अब देखो यहाँ पर क्या है, एक तरीका है कि इसको मैं सॉल्व करूं बैठ के, क्योंकि करंट की स्पीड दी है तो या तो मैं इसको सॉल्व करूं या मैं ऑप्शंस यूज करूं। तो आपको पता है करंट की स्पीड अगर 9 दी है और मैं बोट की स्पीड को अगर x मान लेता हूं तो मुझे पता है कि यहां मुझे x प्लस नाइन लिखना है और यहां मुझे x माइनस नाइन लिखना है। That's what I have to write. इसके अलावा तो कुछ नहीं करना है। देखो कौन से ऑप्शन में x की वैल्यू फिट हो जाएगी। x is nothing but boat की स्पीड जो पूछ रहा है। तो देखो क्या मैं इसको चेक करूं? बिल्कुल नहीं करूंगा। जो फ्रैक्शन में वैल्यू है इसको सबसे बाद में चेक करेंगे, इन दोनों को पहले चेक करो। मैं क्रॉस किया, मैं नहीं कह रहा हूं गलत है, बट यूजुअली क्या है कि आपकी जो वैल्यू आने वाली है that will be in integer. पहले हम इंटीजर की बात करेंगे, इंटीजर चेक करेंगे 15 और 12। तो आप कहोगे 15 चेक करें क्या? देखो 15 से ज्यादा आसान है मेरे लिए 12 चेक करना, इसलिए क्योंकि 12 यहाँ 21 देगा, ये 21 का आधा है और यहाँ 12 माइनस नौ तीन आएगा। तो आप कहोगे ये तो हो गया 3.5 और ये कितना हो गया 21 से डिवाइड करके 0.5 मिला के 4 बन रहा है, यस, यानी 12 सही है। तो बेसिकली क्या है कि यही इक्वेशन सॉल्व करके डेटा आंसर में लिखा होता है तो हम आंसर का डेटा यूज करके यहां डाल देंगे। That's easiest way to solve the question. और ऐसा exam में भी आप कर पाओगे, पहले भी हमने कर, मैंने करके आपको दिखाया है। Strictly use the options in such kind of questions, don't waste your time at all. ठीक है, तो 12 9 21, तो ये हो गया आपका आधा 21 का, और ये हो गया 3, दैट इज 3.5 आवर्स। दोनों को जोड़ लिया तो कितना हो गया 4 घंटे, मैच करके आंसर आपका करेक्ट हो गया C. Look at this question now. ये क्वेश्चन कह रहा है कि ए जो है वो 1/3 एक काम का 10 दिनों में पूरा कर सकता है और बी कह रहा है 3/5 उसी काम का 24 दिनों में कर सकता है। कह रहा है उन्होंने एक साथ काम किया 10 दिनों तक और जो रिमेनिंग काम है वो क्या किया है, सी ने पूरा किया है 15 दिनों में। तो कह रहा है कितने दिनों में सी अकेले इसका 2/3 काम कर देगा। ठीक है, तो सवाल में कुछ नहीं है, we need to solve it out. देखो ए अगर 10 दिन में 1/3 कर रहा है तो ए 30 दिनों में पूरा काम कर देगा। बी अगर 60% काम 3/5 काम 24 दिनों में कर रहा है तो पूरा काम 5/3 इंटू चौबीस दिनों में कर देगा, जो कि आपका हो गया 40। मैं तो ऐसे बोलूंगा 60% अगर 24 दिन में कर रहा है तो बाकी 40% में कितना दिन लगेगा, और लग जाएगा आपको 16 दिन, 40 आ जाएगा। ये हो गया। अब कह रहा है कि यहां पर देखो कहानी क्या है कि दोनों ने 10 दिन काम किया। आप मुझे बताओ 30 40 ये दो वैल्यूज मेरे सामने हैं और इन लोगों ने क्या किया है, 10 दिन काम किया है। या तो हम परसेंटेज के टर्म में बढ़ सकते हैं या फ्रैक्शन के टर्म में बढ़ सकते हैं, या हम अगर चाहें यहाँ पर तो हम यहाँ पर सीधे इनका एलसीएम भी यूज कर सकते हैं। इनका एलसीएम है 120, 120 यूनिट को टोटल वर्क मान लो तो ये 4 यूनिट पर डे, ये 3 यूनिट पर डे हुआ।
दस दिनों तक अगर किया इन्होंने तो चालीस और तीस कितना कर दिया, सत्तर यूनिट कर दिया। कितना यूनिट काम बाकी रह गया, वो रह गया पचास यूनिट। रह गया कि नहीं, पचास यूनिट काम बाकी रह गया। अब कह रहा है कि सी क्या है, इस पचास यूनिट को पूरा कितने दिनों में करता है, पंद्रह दिनों में पूरा करता है। That is given in the question कि सी इस काम को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकता है, लेकिन सी को ये काम पूरा पंद्रह दिनों में नहीं करना है। ठीक है, उन्होंने बोला है कि इसका दो तिहाई काम ही करना है। तो अगर मैं इधर दो तिहाई करूंगा तो इधर भी दो तिहाई टाइम लगेगा। तो दो तिहाई पंद्रह का अगर निकालोगे आप तो कितनी वैल्यू आ रही है, पाँच दूनी दस। क्लियर? क्या ये सही है? जी नहीं, ऐसी गलती आप मत करना। देखो ध्यान से, उन्होंने दो तिहाई पूरे काम का बोला है, पूरे काम का दो तिहाई आपका है अस्सी यूनिट। ध्यान से देखना, अस्सी यूनिट, दो तिहाई ऑफ वन ट्वेंटी is eighty units. तो पचास यूनिट अगर पंद्रह दिन लगते हैं तो अस्सी यूनिट में कितना टाइम लगेगा? आप कहोगे ये पांच रेशियो आठ का रेशियो है, तो यहां भी ये पांच रेशियो आठ का रेशियो बनेगा, तो आठ तेरे का चौबीस बन जाएगा। आंसर हो गया बी। क्लियर है कि नहीं है? It's very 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 simple question, nothing complex. Clear? Easy है कि नहीं है भाई? हाँ जी, twenty four is the right answer. बहुत सिंपल है, जो भी मैंने लिखा है समझ में आ रहा होगा कि यहां अगर पांच रेशियो आठ है तो ये भी पांच रेशियो आठ ड्यूरेशन टाइम का भी होगा। तो five part is fifteen, so eight part is twenty four. ठीक है, look at this question now. कह रहा है दो सम्स हैं, इक्वल हैं, उनको लेंट किया गया है, उधार पे दिया गया है, आठ परसेंट और चार परसेंट का रेट है, सेम टाइम में, सेम टाइम के लिए नहीं, per annum respectively at the same time, मतलब एक ही समय में वो इन्वेस्टमेंट शुरू हुआ है, रेट्स अलग अलग हैं। कह रहा है पहला सम जो मिला है दो साल जल्दी मिला है, मतलब पहले सम में जो अमाउंट आपको दो साल पहले ही निकाल ले रहे हो, दूसरा सम दो साल ज़्यादा के लिए इन्वेस्टेड है, तो दोनों में अमाउंट जो है वो बराबर मिलता है। तो कुल मिला के मैं ये समझ रहा हूँ कि कोई अमाउंट है ए और ए, इनका इन्वेस्टमेंट आपने किया है, तो पहला जो इन्वेस्टमेंट है वो अगर टी ईयर्स के लिए है तो दूसरा इन्वेस्टमेंट आपका टी प्लस टू ईयर्स के लिए है। यहाँ पर रेट है आपका एट परसेंटेज, यहाँ पर रेट है आपका फोर परसेंटेज। और देखो ध्यान से कि अगर अमाउंट शुरू में सेम था और ये बाद में भी सेम है, बाद में भी सेम है, और ये वैल्यू आपको दिया कि ये चौदह हज़ार पाँच सौ के बराबर है, आपको निकालना क्या है कि ये ए की वैल्यू क्या है। आप मुझे एक बात बताओ कि अगर ऐसा हो रहा है कि शुरू की वैल्यू बराबर है बाद की वैल्यू के, तो क्या मैं ऐसा लिखूंगा कि एट परसेंटेज जो भी ए है वैल्यू, आप ध्यान से देखना, eight T percentage of A जो होगा, मतलब नेट इफेक्टिव जो इंक्रीज परसेंटेज होगा यहाँ पर एट टी परसेंटेज होगा, एट इंटू टाइम, यहाँ four into T plus two बनेगा। क्या ये दोनों आपस में बराबर होंगे? यस। परसेंटेज ऐसे कटेगा, एट टी अगर फोर टी प्लस टू के बराबर आ रहा है तो आप कहोगे फोर टी की वैल्यू एट के बराबर आ गई, यानी टी की वैल्यू कितनी आ गई, दो साल आ गई।
आई या नहीं आई? टी की वैल्यू दो साल आ गई। अगर आपकी टी की वैल्यू दो साल आ गई तो अब क्या करना है, आपको इनिशियल वैल्यू बताना है। टी दो आ गया तो ये कितना हो गया, सोलह परसेंट हो गया। तो एक वैल्यू है ए जो कि सोलह परसेंट इंक्रीज करके मुझे ये वैल्यू देती है, तो मुझे बताना है कि इसकी वैल्यू क्या है ए की। That is what you need to solve now, right. तो जरा सॉल्व करके बताओ कि कैसे होगा, सम की वैल्यू क्या है, बारह हज़ार है या बारह हज़ार पाँच सौ है या बारह हज़ार आठ सौ है या तेरह हज़ार दो सौ है, कैसे सॉल्व करोगे? ए को सोलह परसेंट बढ़ा के मुझे ये मिला है, मुझे ये वैल्यू निकालनी है। What is this particular value, right? Clear? So better है कि आप ऑप्शन से चेक करो, है ना। क्यों? क्योंकि अगर आपने यहाँ पर बारह हज़ार लिया तो आप कहोगे बारह हज़ार को अगर मैं सोलह से गुणा करूंगा तो सोलह इंटू बारह होता है एक सौ बानबे। अगर आप इसको जोड़ोगे ना वन नाइन टू जीरो तो ये नहीं मिलेगा। दूसरा ऑप्शन मेरा हो गया कि भैया मैं बारह हज़ार पाँच सौ ले लूँ। बारह हज़ार पाँच सौ अगर आप लेते हो तो आपको एक सौ पच्चीस को एक सौ सोलह से गुणा करना है इसेंशियली, राइट, है कि नहीं है? सो आप कहोगे एक सौ पच्चीस को आठ से गुणा करते हैं तो मुझे पता है कि वो आता है दो हज़ार, एक हज़ार आता है। सो आप कहोगे बारह हज़ार पाँच सौ तो ऑलरेडी था मेरे पास, इसेंशियली ये है ना कहानी, और सोलह से गुणा किया तो इसमें दो हज़ार और बढ़ जाएगा क्योंकि एक सौ पच्चीस इंटू सोलह आपका दो हज़ार देता है, तो ये वैल्यू कितनी हो गई चौदह हज़ार पाँच सौ। तो आंसर क्या हो गया बी। सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, आपको बस कैलकुलेशन को ध्यान रखना है, ट्वेल्व होगा नहीं, सीधा डिवाइड करने के बजाय ये तरीका आपका ज़्यादा सुटेबल है। It is much more suitable वो way of solving this particular question. ठीक है, सभी को क्लियर हुआ ये बात? नहीं हुआ तो बताओ, क्लियर होना चाहिए, है ना। आप ऐसे भी कर सकते हो, जो ए बी रूल है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। देखो कैसे, आप कहोगे कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में मेरा है सोलह बटे सौ, इसको चार से डिवाइड कर लो तो ये आ जाएगा प्लस चार बटे पच्चीस। तो यहां अगर चार बटे पच्चीस प्लस में है तो इधर क्या हो जाएगा आपका माइनस चार बटे उनतीस। अब उनतीस से डिवाइड करो तो क्या ये पांच गुना है? यस, पाँच सौ, पाँच इंटू चार कितना हो गया आपका दो हज़ार, दो हज़ार कम हो गया एक पैंतालीस में, ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी बारह पाँच सौ। तो ए बी रूल किस लिए पढ़ाया था? इसीलिए पढ़ाया था कि कभी ना कभी यूज होगा। तो अगर आपने सोलह परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया तो आपको पता है चार परसेंट एक बटा पच्चीस होता है, सोलह परसेंट चार बटे पच्चीस हो गया, इधर चार बटे उनतीस हो गया, उनतीस से डिवाइड किया पाँच सौ इंटू चार दो हज़ार कम हुआ, बारह हज़ार पाँच सौ आ गया। You can directly get it. ठीक है, तो बस थोड़ा सा सतर्क रहो तो सारे क्वेश्चन आसानी से निकलेंगे। ये सवाल देखो, ये सवाल कह रहा है कि एक सम बारह हज़ार का है, उसको आपने डिवाइड किया है ए बी सी डी में इस तरीके से कि ए और बी का रेशियो आठ रेशियो नौ है, बी और सी का दो रेशियो तीन है, सी और डी का नौ रेशियो तेरह है। तो बताना है कि बी और डी का अंतर क्या है, बी और डी का अंतर क्या है। तो देखो इसमें कुछ नहीं करना है, आपको कंपाउंड रेशियो निकालना है। तो ए और बी का रेशियो आपको दिया है कि ये आठ रेशियो नौ है, लिख दिया। बी और सी का रेशियो आपका क्या है, ये रेशियो आपका टू रेशियो थ्री है, ये भी मैंने लिख दिया। सी और डी का जो रेशियो है वो क्या है आपका, वो आपका नौ रेशियो तेरह है, ये भी मैंने लिख दिया।
आपको क्या करना है, आपको ए बी सी डी का एक साथ रेशियो निकालना है, तब हम बी और डी का डिफरेंस बता पाएंगे, राइट। देखो कई तरीके हैं, आप या तो आपको तरीका पता हो पूरा प्रोसेस, मैंने पूरा प्रोसेस आपको नहीं पढ़ाया है तो मैं आपको सीधा नॉर्मल तरीका बता दूंगा। यहाँ 9 है, यहाँ 3 है, तो यहाँ मुझे 9 लाने के लिए 3 से गुणा करना पड़ेगा। अब आप कहोगे 3 से गुणा किया तो मेरा ये बन जाएगा 6 और ये बन जाएगा 9, अभी भी काम नहीं बना, मुझे इन दोनों को कॉमन करना पड़ेगा। तो आप कहोगे इसको मैं ऐसा कर सकता हूँ कि 9 चौक 36 कर दूँ, इसको 6 छक्का छक्का 36 कर दूँ, तो फिर आप इसको भी 6 से गुणा करोगे, अब सब कॉमन हो जाएगा। तो ए की वैल्यू हो जाएगी 8 चौके 32, मैं लिख रहा हूँ, ए की वैल्यू हो गई 8 चौके 32, ये वैल्यू हो गई 9 चौके 36, सी की वैल्यू कितनी हो गई आप देखो 54, सी की वैल्यू अगर 54 हो गई तो ये हो गया आपका 78। This is what you are getting A B C D का रेशियो। अब देखो ये टोटल पार्ट कितने आ रहे हैं, मुझे निकालना है बी और डी का अंतर। सो बी और डी का अंतर मुझे साफ साफ दिख रहा है, इट इज इक्वल टू 42 पार्ट। 42 पार्ट किसके इक्विवेलेंट होगा, तो पहले ये टोटल पार्ट निकालो आप। सो आप कहोगे ये मेरा 32 है और ये मेरा 78 है, 110 हुआ, और ये वैल्यू कितनी हो गई 54 और 36 90, 200 हो गया। टोटल 200 पार्ट है और क्वेश्चन के हिसाब से ये 12,000 के बराबर है। तो वन पार्ट मुझे साफ साफ पता लग गया यहाँ से कि 60 के बराबर है। इन दोनों का अंतर क्या है 42 पार्ट, तो ये हो गया मेरा 42 इंटू साठ, और 42 इंटू साठ अगर आप निकालोगे तो कितना आएगा 2400 प्लस 120, 2520। 2520 कहाँ दिया हुआ है आपका ऑप्शन सी। ओके, क्लियर और नॉट? सिंपल है कि नहीं है? बहुत ही आसान सवाल है ये। बट ये, ये रेशियो, ये क्वेश्चन एक्चुअली में वही है कि कंपाउंड रेशियो जल्दी से आपको निकालना है। Once you get the compound ratio then क्या करना है, टोटल 12,000 के बराबर है और बी और डी का अंतर कितना है 42 पार्ट है, हम इजीली निकाल सकते हैं कि मेरा आंसर क्या है। नथिंग डिफरेंट, नथिंग डिफिकल्ट, ठीक है। ये सवाल देखिए क्या दिया हुआ है आपको, ये सवाल दिया हुआ है कि जो एक सिलेंडर है उसकी कह रहा है जो हाइट है वो 2/3 है इसके डायामीटर की। क्या है, 2/3 है इसके डायामीटर की, और कह रहा है इसका जो वॉल्यूम है वो स्फीयर के उस वॉल्यूम के बराबर है जिसका रेडियस 4 सेंटीमीटर है। आपको बताना है कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर का क्या है। पहले आप ये बताओ कि हाइट और रेडियस, जो हाइट है सिलेंडर का, अगर वो डायामीटर से रेशियो रखता है टू रेशियो थ्री, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि हाइट का रेशियो अगर मैं रेडियस से निकालूंगा, हाइट का रेशियो अगर मैं रेडियस से निकालूंगा तो वो मेरा फोर रेशियो थ्री आएगा। अगर डायामीटर से रेशियो टू रेशियो थ्री है हाइट का, तो अगर मैं यहाँ रेडियस करूंगा वो चीज डायामीटर बाई टू, तो ये फोर रेशियो थ्री हो जाएगा। क्लियर और not? It is going to be yes. अब आपसे कह रहा है कि जो इसका वॉल्यूम है, किसका वॉल्यूम है, स्फीयर का वॉल्यूम है, इट्स वॉल्यूम, सॉरी इस सिलेंडर का जो वॉल्यूम है pi R square into H आप लिखते हो, तो ये आप अगर कहोगे कि थ्री एक्स है और ये फोर एक्स है, देखो कैसे बनेगा, pi into R square which is nine into H which is four into x square, ऐसे बनेगा। पाई नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि पाई कट जाएगा, और राइट हैंड साइड में आएगा फोर बाई थ्री, पाई नहीं लिखूंगा, आर क्यूब आएगा तो ये हो जाएगा फोर क्यूब, बन गया, ठीक है। एक चार से एक चार कैंसिल हुआ, और देखो ध्यान से कि जो आपका एक्स स्क्वायर है इसकी वैल्यू क्या आ रही है, ध्यान से देखो, सॉरी ये एक्स क्यूब बनेगा ना, nine x square into four x, x cube बनेगा। तो यहाँ से एक्स क्यूब वैल्यू आपकी आ रही है four cube upon three cube, क्योंकि नौ जाएगा तो इधर थ्री क्यूब बनेगा। सो एक्स की वैल्यू आपकी क्या आ गई, फोर अपॉन थ्री। पूछा क्या है इसने, surface, curved surface area, curved surface area होगा आपका two pi into R into H. So R into H अगर आप करते हो तो ये हो जाएगा ट्वेल्व के square. So two pi into twelve के स्क्वायर की वैल्यू कितनी होगी, सोलह बटे नौ, चार बटे तीन है ना एक्स की वैल्यू, के के बजाय ये होना चाहिए एक्स, ठीक है। यस, नाउ कुछ कैंसलेशन कर सकते हैं, चार तेया बारह, तीन त्रिका नौ, तीन चौके बारह, एक सौ अट्ठाईस पाई बटे तीन, ये वैल्यू आ गई आपकी एक सौ अट्ठाईस पाई बटे तीन, which is answer C. Little calculation, yes there is. क्या किया हमने, हाइट टू रेडियस लिखा, फिर हमने दोनों वॉल्यूम जो दिए थे बराबर उनको बराबर किया, एक्स क्यूब की वैल्यू आ गई जो कि एक्स की वैल्यू दे रहा है फोर बाई थ्री, फिर कर्व्ड सरफेस एरिया हो गया two pi R into H, four x into three x, twelve x आपका हो गया, sorry nine x square into four x, छत्तीस एक्स क्यूब, सॉल्व कर लो, आंसर आ गया, ठीक है, फोर्टी हो गया। Coming to the next question which is this question. देखो क्या कह रहा है, कह रहा है एक फिगर है, इसमें आपको दिया है ट्राइंगल पी क्यू आर, इसमें पी टी आपको परपेंडिकुलर दिया हुआ है किसके, क्यू आर के, और कह रहा है कि जो पी एस है that is bisector of angle Q P R, T P S angle आपको दिया है चौबीस, बताना क्या है आपको पी आर क्यू एंगल क्या होगा। देखते हैं पहले क्या क्या दिया है, क्या निकालना है। देखो पहली बात तो आपको ये वाला एंगल दिया हुआ है कितना, चौबीस डिग्री, जो लाल रंग से मैंने बनाया ये चौबीस डिग्री दिया हुआ है, लिख दिया मैंने। साथ ही साथ देखो और क्या क्या दिया हुआ है, आपको ये भी दिया हुआ है कि पीटी जो है क्यूआर के परपेंडिकुलर है, पीएस जो है ये, ये आपको दिया हुआ है कि ये समद्विभाजक है क्यूपीआर एंगल का, क्यूपीआर ये पूरा एंगल है, ये समद्विभाजक है, मतलब मैं कहूँ ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये आपस में पूरे बराबर है, ठीक है, that I can easily understand without any problem. और ये एंगल आपको चौबीस डिग्री दिया हुआ है, तो पी क्यू आर आपको ये सेवेंटी एट डिग्री दिया हुआ है। आप बताओ मुझे जो मुझे निकालना है वो क्या है, ये एंगल। आप मुझे बताओ ये सेवेंटी एट अगर है और ये नाइन्टी डिग्री है तो ये भी नाइन्टी है, तो क्या ये वाला एंगल आप कहोगे कि आपका बारह डिग्री के बराबर है? यस, कहेंगे कि बारह डिग्री के बराबर है, राइट और रॉन्ग?
और सॉरी, एक मिनट, एक मिनट, इतना एंगल आपका 12 डिग्री हुआ और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में बराबर करना है मुझे। ये एंगल मुझे दिया है कितना, 24 डिग्री, तो ये 24 12 36 हुआ, तो ये भी आपका 36 हुआ, तो ये पूरा एंगल कितना हो गया, 72 डिग्री हो गया। ये 78, ये 72 यानी 150, तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, 30 डिग्री। आंसर क्या है, सी ऑप्शन। ठीक है, फिर से समझना, ये 12 कैसे निकला, 78, तो ये 12, ये 24 कितना हुआ, 36, और ये अगर पी एस बाइसेक्टर है तो 36 और 36 72 हो गया, 78 72 150 और 30 कितना हुआ, 180। That's why C option coming here. Data interpretation, bar chart, ऐसे सवाल बहुत देखे हमने, चलो देखते हैं क्या है। अच्छा, यहाँ सवाल केवल हिंदी में दिए हैं तो डरना मत, ठीक है, मेरी भी हिंदी मजबूत होगी और जिनको हिंदी नहीं आती उन्हें सीखने का एक मौका मिलेगा। ओके, चलो जी आगे देखो, कह रहा है ग्राफ का अध्ययन करें और उसके बाद दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। ये कुछ दिया हुआ है एक्सपोर्ट्स जो मिलियंस में है टाइप ए और टाइप बी कार का, कार है क्या, हाँ कार ही है, ठीक है, टाइप ए और टाइप बी की कार है, उनका एक्सपोर्ट्स दिया हुआ है मिलियंस में। क्लियर। और क्या कह रहा है आपसे कि ये है आपका मिलियन वाला डेटा, ये हो गया ईयर्स, यानी किस किस साल की बात हो रही है, है ना। अब क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है आपसे, नीला वाला जो है वो टाइप ए है और लाल वाला टाइप बी है। कह रहा है 12 से 16 के दौरान ऐसे कितने वर्ष थे जिनमें बी प्रकार की कारों का कुल निर्यात ए प्रकार की कारों के औसत निर्यात से अधिक था। देखो ध्यान से, ए प्रकार की औसत निर्यात निकालने हैं आपको कि ए यानी नीले वालों का अगर औसत निकालें, राइट, तो देखना है कि बी कब कब इससे ज्यादा था। तो पहले नीले वालों का औसत चाहिए मुझे। देखो ये वैल्यू 275 दिख रही है आपको, यहाँ नीला वाला 225 दिख रहा है, इनको अगर मिलाओगे तो हो गया कितना 500, और 250 कितना हो गया 750। 750 के बाद इन दोनों वैल्यू को देखो, ये है आपका 600, तो 750 और 600 कितना हो गया आपका 1350। और अगर तुमने इसका निकाला एवरेज 5 से डिवाइड करोगे तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी 270। औसत ए का कितना निकला मेरा 270। अगर 270 आ गया श्रीमान जी तो लेट मी सी कि कहाँ कहाँ ज़्यादा है, क्या यहाँ ज़्यादा है ए का, एक्चुअली ए नहीं बी चेक करना है आपको। तो यहाँ ज़्यादा है यस, यहाँ ज़्यादा है यस, यहाँ ज़्यादा है यस, यहाँ ज़्यादा है यस, यहाँ ज़्यादा है नहीं, बराबर है। तो इसका आंसर कितना हो गया 4। केवल एक में ही 270 आया है लेकिन 4 में उससे ज़्यादा है। और यही पूछ रहा था मुझसे कि कहाँ कहाँ ए के एवरेज से ज़्यादा है, मोर है। So the answer is going to be simply B option, that is going to be equal to 4, क्योंकि 270 के बराबर सिर्फ एक जगह है और कहीं ऐसा नहीं हुआ है। ठीक है, सभी को क्लियर हो गया ये बात? यस।
ये सवाल देखो, कह रहा है 2016 में ए प्रकार की कारों का निर्यात 2014 और 2015 में बी प्रकार की कारों के कुल निर्यात से कितना प्रतिशत कम है। सो 2016 में राइट हमें ए का निकालना है और 14 और 15 मिला के बी का निकालना है। तो देखो ए को देखेंगे हम 2016 में, ए मतलब है 340, ठीक है, तो ये लिख दिया मैंने 340। अब बी के पास हम जाएँगे और देखेंगे 14 और 15 वाला बी, 14 और 15 वाला बी, ठीक है, ये इसका सम करोगे तो कितना आएगा 600। ये निकालना है कितना परसेंटेज कम है। सो, कितना परसेंटेज कम है जरा बताओ आप, how much percent this particular value is less, जल्दी से बताओ। ए का कह रहा है 2016 का डेटा देखना है, दैट इज 340। बी का डेटा देखना है 14 और 15 का, सो दैट इज 280 प्लस 320, दैट इज 600। मुझे इनका परसेंटेज डिफरेंस निकालना है। सो, आप कहोगे यहाँ से यहाँ आने तक मुझे 260 चलना पड़ेगा, इसमें 260 माइनस करेंगे तो ये मिलेगा। अब 260 कुल मिला के मैं यहीं फंसूँगा आके। सो, आप कहोगे अगर इस वैल्यू को मैं ध्यान से देखूँ तो ये हो गया छः चौका चौबीस और बचेगा टू, टू बाई सिक्स आपको पता है वन बाई थ्री से लेना देना होगा और one by three three point three three देता है कुछ। सो आंसर आपको पता लग गया कि आंसर क्या होगा, सी। कैलकुलेशन में फंसना नहीं है। मैंने क्या देखा, मैंने सिर्फ छब्बीस बटे छः लिखा और मैं भी कह रहा हूँ कि इस वैल्यू को अगर मैं ध्यान से देखूँ तो ये चौबीस प्लस दो है, चौबीस आपको पता है चालीस परसेंट हो गया, राइट। अगर इस वैल्यू को आप ऐसे लिखोगे ना तो चौबीस आपका चालीस परसेंट हो गया, राइट। ऐसे ऐसे है ना, देखो ध्यान से 240 ले लो, 240 is what 40%, then 20 by 600, that will easily give you what I am looking for, 3.33% and you got the answer. ठीक है, ये क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, किस वर्ष में बी प्रकार की कारों का निर्यात 2014 में ए प्रकार की कारों के निर्यात से पूरे 20% अधिक था। किस वर्ष में बी प्रकार की कारों का निर्यात 2014 में ए प्रकार की कार जो है, 2014 में ए प्रकार की कार ये है, इससे 20% ज्यादा, तो 225 को अगर आप 20% बढ़ाते हो तो आप कहोगे कि भैया इसका 10% बाईस दशमलव पाँच हुआ, 20% कितना हो गया आपका 45। ये अगर बढ़ाया तो आपको वैल्यू कितनी मिलेगी 270, और 270 बी में कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो वो साल कौन सा है आपका 2016। ठीक है, the answer is going to be 2016 and that's D option which is correct. Simple calculation, nothing complex.
ये सवाल देखो, पाई चार्ट आ गया, डिग्री आ गया, डरोगे क्या? नहीं। हाँ जी, ओके। कोई कह रहा है इंग्लिश क्या गलती किया जो हिंदी में क्वेश्चन दे रहा हूँ। देखिए जो ये पेपर हमें मिला इसमें इंग्लिश मिला ही नहीं, तो क्या करें। <laughs> ठीक है, जितने में मिला उतने में दिया, जब हिंदी मिला तो हिंदी में लेके आ गए, इंग्लिश इसका नहीं मिला हमें। ऑलराइट, देखिए यहाँ पर सवाल देखिए, कुछ कह रहा है कि ए बी सी डी ई की बात कर रही है, डिस्ट्रीब्यूशन डिग्री वाइज किया गया है, पाँच ऑफिसेज हैं कंपनी की ए बी सी डी ई, और कह रहा है जो टोटल एम्प्लॉई हैं इसमें ये नाइन्टी टू हंड्रेड है, ये टोटल एम्प्लॉइज हैं नाइन्टी टू हंड्रेड, उन्हीं को डिस्ट्रीब्यूट करके डिग्री में लिखा हुआ है। जब भी वैल्यू डिग्री में दी होती है तो मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको बोला कि मैं कोशिश करता हूँ इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करने की। देखो चौवन डिग्री मुझे पता है साफ साफ कि पंद्रह परसेंटेज होता है, क्यों होता है? That's very simple to know, nothing complex. ये वैल्यू आपको दिया देखो चौंसठ दशमलव आठ, ये भी मुझे पता है। बीस अगर मैं निकालूँगा ट्वेंटी परसेंट तो वो क्या होता है, seventy two degree minus seven point two, ये होता है एटीन परसेंटेज, ये भी पता है एटीन परसेंट है। ये वैल्यू बहुत ध्यान से देखना, आपको लग रहा होगा कि ये बहुत खतरनाक वैल्यू है, कुछ भी नहीं है। ये आपका है एक सौ आठ डिग्री माइनस सेवन पॉइंट टू degree, ये वैल्यू आपको पता है कितना होता है, दो परसेंट होता है। This is two percent and this is value how much, thirty six into three, thirty percent, तो ये वैल्यू है आपकी अट्ठाईस परसेंट, ये भी लिख दिया मैंने। आप कहोगे ये क्या है भाई, देखो ध्यान से, सत्तावन दशमलव छः एस चौवन डिग्री प्लस तीन दशमलव छः डिग्री, ये आपका क्या है पंद्रह परसेंटेज, ये है आपका एक परसेंट, यानी ये वैल्यू है आपकी सोलह परसेंटेज, राइट। आप देखो एक वैल्यू बाकी रह गई है, एक वैल्यू बाकी बाकी है, इसको कैसे लिख सकते हो, seventy two degree plus ten point eight degree, ये वैल्यू है आपकी बीस परसेंटेज और ये वैल्यू है आपकी तीन परसेंटेज, या फिर आप टोटल करके भी निकाल सकते थे सौ से माइनस करके, ये हो गया आपका तेईस percentage. All values are written. क्या हो गई आपकी पंद्रह, ए हो गया आपका अट्ठाईस, तेईस, पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, अट्ठाईस, तेईस, पंद्रह, सोलह, अट्ठारह, ठीक आ गया। अब देखिए यहाँ पर जो भी ये क्वेश्चन दिया है, let's read this question out. कह रहा है कार्यालय ई से पचास प्रतिशत कर्मचारियों को कार्यालय डी में सीमांतरित, देखो सीमांतरित का कोई मतलब मुझे नहीं पता है, इतना हिंदी मुझे आती है कि ये स्थानांतरित होना चाहिए, ट्रांसफर हुआ है, ट्रांसफर हुआ है। तो ई से पचास परसेंट लोगों को कहाँ भेज देना है भैया, डी में भेज देना है। तो बताना है कि डी में जो कितने प्रतिशत कर्मचारी हो जाएँगे टोटल का, कुल का कितना परसेंट हो जाएगा। देखो बहुत ही आसान है, ई अट्ठारह परसेंट है, डी में ऑलरेडी सोलह परसेंट है, अब उस अट्ठारह परसेंट का पचास परसेंट लाके इधर डाल दो, अट्ठारह परसेंट का पचास परसेंट यानी आधा, तो सोलह और नौ कितना हो गया पच्चीस, और दोनों परसेंटेज के बेस सेम ही है टोटल के बराबर, टोटल के बेस पर तो आंसर कितना हो गया पच्चीस। आसान हुआ कि नहीं हुआ? यही चीज़ तुम अगर डिग्री में सॉल्व कर रहे होते ना सीधे, तो जीवन बड़ा ही मुश्किल हो जाता। जब हमने इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लिया है तो ये चीज़ बहुत आसानी से हो गई कि डी सोलह परसेंट ऑलरेडी है और ई का आधा नौ परसेंट और डाल दो, सोलह नौ पच्चीस हो गया, सीधा आंसर आ गया। यही फायदा होता है डिग्री को परसेंटेज में कन्वर्ट करने का, जो कि मैं रिपीटेडली बार बार आपको बोलता हुआ आया हूं। ये क्वेश्चन देखो, देखो जो लोग कह रहे हैं कि टाइम कंज्यूमिंग है, आपको पता है क्या है टाइम कंज्यूमिंग इसलिए नहीं है क्योंकि इस पे बेसिस पे चार सवाल हैं। When there are four question based on same thing, it's better to convert it. अगर एक ही सवाल होता तो मैं कहता तुम्हें जैसे कूदना है इसमें कूद जाओ, बट आपको पता है कि डीआई का एक सवाल नहीं आता है, डीआई का चार पांच सवाल आता है सेम डेटा पे। हाँ जी, तो जरा फोकस करो, बार बार मरोगे वरना, इससे अच्छा एक बार मर लो पहले, ठीक है, कष्ट एक बार उठा लो फिर सरलता से काम करो, कि बार बार कष्ट उठाओगे ज्यादा टाइम ले जाएगा तुम्हारा। फिर देखो ये क्वेश्चन है, मैं सारी वैल्यूज को लिख देता हूं। मुझे पता है कि ये अट्ठाईस परसेंटेज था, ये तेईस परसेंटेज था, ये आपका पंद्रह था, ये आपका सोलह था और ये आपका अट्ठारह था, right. Look at this question now. देखो आपके exam में भी अगर इस तरह का डेटा आएगा ना, तो जो रफ शीट मिलेगी ना उसमें इसका परसेंटेज बना के रख लेना। और जब, क्योंकि exam में क्वेश्चन रैंडम आते हैं, रैंडम आते हैं तो क्या हुआ, आपने जब रफ बनाया तो इसको डिग्री से परसेंटेज में कन्वर्ट करके रख लेना, क्योंकि आपको पता है कि जब ये दोबारा आएगा तो आपको क्वेश्चन में ज्यादा कुछ देखना ही नहीं है, आपको सीधे रफ में जो आपने बना रखा है कन्वर्ट करके, पहले क्वेश्चन में टाइम लगेगा पर बाकी क्वेश्चन बहुत आसानी से होंगे। ये ठीक है। अब कह रहे कंपनी के कार्यालय सी और डी में कर्मचारियों की कुल संख्या कार्यालय बी में कर्मचारियों की संख्या से एक्स अधिक है, एक्स का मान क्या है? सी और डी पंद्रह और सोलह कितना हो गया इकतीस प्रतिशत, ये हो गया मेरा C plus D. Minus B करना है भैया, बी में कितने हैं आपके तेईस परसेंट है, इसका अगर आप अंतर निकालोगे तो आपको मिलेगा आठ परसेंटेज। बेस क्या लेंगे हम, टोटल वैल्यू जो है वो नाइन्टी टू हंड्रेड अगर है, so one percent is equal to ninety two, ये निकालना है मुझे। सात सौ बीस प्लस सोलह आपका हो गया सात सौ छत्तीस, सात सौ छत्तीस आंसर कहाँ होगा A. That answer is going to be 736. Clear? It's very very simple. 720 plus 16 is 736, option A. 722 और 740 के बीच में, राइट? तो परसेंटेज में कन्वर्जन है इसलिए ये चीज आसान है, वरना आपके लिए मुश्किल होगी ये सवाल। फिर से देखो मैं क्या कर रहा हूं, फिर सारी वैल्यू लिख दूंगा मैं, eight, twenty eight, twenty three.
15, 16, and this value is how much, 18. Overall data 9200 का है। देखो करेक्ट, कंपनी के कार्यालय डी और ई में कर्मचारियों की कुल संख्या, डी और ई में कर्मचारियों की कुल संख्या कितना है, 34% है, यानी 34% आप लिख दो यहां पर। और कार्यालय ए की कर्मचारियों की कुल संख्या जो कि आपका है 28%, ठीक है। तो कह रहा है कितने प्रतिशत अधिक है और दशमलव के एक अंक तक, ठीक है, निकालना है। देखो ध्यान से, it is as good as 28 और 34 का अंतर, क्योंकि परसेंटेज अगर दोनों साइड लिखा है तो इसका कोई मतलब ही नहीं है, सेम बेस पर। आप कहोगे यहाँ पर चेंज कितना है, 6 का, 6 का चेंज 28 के ऊपर इज इक्विवेलेंट टू 3 का चेंज 14 के ऊपर, और वन बाई फोर्टीन आपको पता है 7.14% होता है, मल्टीप्लाई करोगे तो 21.4 के आसपास आ गया। देखो बी और सी ऑप्शन में डेसिमल के एक प्लेस में ही अंतर है, 0.4 और 0.8, कोई फर्क नहीं पड़ता, right. We can easily find out it closer to this, क्योंकि अल्टीमेटली ये सिंप्लीफाई होके क्या बन गया, three upon fourteen, one upon fourteen का परसेंटेज इक्विवेलेंट हमें आता है वो 7.14% होता है, 21.42 आ गया अप्रॉक्स देखना है तो 21.4 इज द राइट आंसर। ये सवाल देखो, ये सवाल आपसे कह रहा है कि ये ग्राफ दिया है, इसका अध्ययन कर कर उसके बाद दिए गए प्रश्न का उत्तर दें, ठीक है। तो वही है डेटा, ये वीकली अर्निंग है रुपीज में, अलग अलग स्लॉट्स दिए हुए हैं, ये यहाँ पर नंबर्स आपको दिए गए हैं, ठीक है। और ये आपको नंबर ऑफ वर्कर्स यहाँ मेंशन है जो ऊपर ही लिखा हुआ है। आप कह रहे हैं कारखाने में ऐसे श्रमिकों की संख्या कितनी है जिनका साप्ताहिक वेतन रुपीस 5500 या उससे अधिक है लेकिन रुपीस 7500 से कम है। तो 5500 से अधिक और 7500 से कम, ये लोग, ये लोग, राइट, 180, 210, कितना हो गया, 270 और 105, 375, 375, जोड़ लो सब, राइट। 180, 105 का जोड़ोगे तो 285 और 90, 375 आ गया। कुछ नहीं था, स्लॉट देखो, जोड़ लो, that's answer. Look at this question now. कह रहा है कारखाने में श्रमिकों की कुल संख्या के कितने प्रतिशत श्रमिक ऐसे हैं, कुल संख्या के कितने प्रतिशत श्रमिक ऐसे हैं जिनका साप्ताहिक वेतन रुपीस 6500 या उससे अधिक है लेकिन 8500 से कम है। आपका उत्तर दशमलव के एक स्थान तक सही होना चाहिए। आपको जरूरत है क्या? <laughs> देखो जरा, दशमलव के एक स्थान तक इनको जरूरत होती तो शुरू के नंबर सेम देते, दिए ही नहीं है। आपको बेवकूफ समझते हैं पर आप हो क्या? नहीं।
Anyways let's figure out what the answer is going to be. जल्दी से सोच के जरा बताइए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको ये इसका टोटल निकालना है, फिर एक रेंज दिया हुआ है। तो देखो यहाँ पर पैंसठ सौ से पचासी सौ, पैंसठ सौ से अधिक और पचासी सौ से कम, ये वैल्यू आप देख रहे हो। एक तो आपको इस स्लॉट की वैल्यू चाहिए, क्लियर है कि नहीं है। 240 और 105 हो गया आपका 345। That is what your numerator is, ये आपका न्यूमरेटर है। आपको क्या करना है, अभी इसको देखना पड़ेगा कि भैया मेरा बेस क्या है, because base नहीं मिलेगा तब तक तो आंसर आप नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। सो let's say मैं इसका बेस निकालने की कोशिश करता हूं और देखता हूं मेरा बेस कितना आ रहा है। ओके, तो let's look at the base. अब बेस अगर आप निकालोगे तो आपको सारी वैल्यूज कंसीडर करनी पड़ेंगी। जैसे ये वैल्यू हो गई आपकी 180, 240, यहाँ तक हो गया आपका 345, है ना, हुआ कि नहीं हुआ? अ, 180, 240, 345, यहाँ 345 जो आया वो ये डेटा था क्या? नहीं, 5500 से एटी फाइव, अ, पैंसठ सौ, सॉरी सॉरी सॉरी, मैंने ये देखना पड़ेगा सही है कि नहीं, पैंसठ सौ से पिचासी सौ ये डेटा था, ये भी सेम ही है, ठीक है, सेम ही है। तो 345 ही हमें वहाँ लेना है। यहाँ पर अगर हम वैल्यू देखें तो ये तो हो गया आपका 345 और ये हो गया 65, है ना, तो 410 हो गया, और इसके बाद आपका 240 और 50, 290, 290 और 410 आपका हो गया 700, ठीक है। ये निकालना है मुझे, this particular option I need to calculate. 345 बटे 700, देखो ये ऑप्शन क्लियरली मुझे दिख रहा है कि 50% से थोड़ा सा कम है, so the answer is going to be 49.3। तो कैलकुलेशन जब वो बोल रहे हैं कि लास्ट डिजिट तक निकाल दो, कुछ नहीं है सवाल में यार। इसका 50% कितना होगा 700 का, इसका 50% होगा 350। ये 350 बहुत थोड़ा सा कम है, 350 से बहुत थोड़ा सा कम जो होता है वो 49 पॉइंट समथिंग होता है, यानी आंसर क्या होगा, डी। सी नहीं होगा, सी तो बहुत ज्यादा कम है भाई, 50 से थोड़ा सा कम, दैट इज ऑप्शन सी और डी, डी ऑप्शन आसानी से लगा सकते हो। Now the last question of this paper, देखो क्या है, कह रहा है कि कारखाने में 7000 से कम साप्ताहिक वेतन वाले श्रमिकों की संख्या उन श्रमिकों की संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है जिनका साप्ताहिक वेतन 7000 से अधिक है लेकिन 8500 से कम है। तो इसेंशियली क्या वो जानना चाह रहे हैं, जरा ध्यान से देखो, 7000 से अधिक और 8500 से कम, दिस डेटा राइट, और 7000 से कम, ये वैल्यू तो हमने अभी निकाली है 345, ओके, और ये जो वैल्यू है वो है 240। क्लियर और नॉट? कितने प्रतिशत अधिक है, तो ये 240 है। तो ये वैल्यू अगर आप निकालोगे तो आपको मिलेगा 105। आपको यही बताना है कि 105 जो है 240 का कितना परसेंटेज है। सो आपको कि देखो अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा सीधे सीधे क्या मिलेगा, अगर मैं 96 लिखूं तो वो सीधे कितना हो गया, 40% सीधा हो गया। और 96 के बाद 9 और है, नौ बटे दो सौ चालीस इधर भी है, इसके बारे में मुझे सोचना पड़ेगा। तो ये क्लियरली मुझे दिख रहा है कि ये 3 से 4% के बीच में है, क्योंकि इसका तीन परसेंट सेवन सेवेंटी टू होगा, I mean seven point two कहूँगा मैं, और 4% कितना होगा, 9.6 होगा। तो ये 3 से 4% के बीच में है, तो आंसर क्या हो गया, डी। मतलब मेरा आंसर जो होगा वो 43.xx टाइप का होगा, और 43.xx टाइप का जो आंसर है वो डी है, राइट। पैंतालीस दशमलव ऐसी गलतियां मत करो। फिर से देखो इस क्वेश्चन को, मैंने बोला कि 105 बटे दो सौ चालीस निकालना है, 105 को आप ब्रेक करो कैसे, 96 प्लस 9, 96 बाई टू फोर्टी कितना हो गया, 40%, 9 बाई टू फोर्टी है आपका। कई तरीके से सोच सकते हो कि 1 बाई, अ, आपका ये नाइन बाई टू फोर्टी अगर आपके सामने लिखा है तो आप इसको फर्दर डिवाइड कर सकते हो 3 से अगर चाहो तो, या नहीं करना है तो मत करो। मतलब इसको भी फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते थे अगर हम चाहते 3 से डिवाइड करना, तो ये बनता 80, राइट, और ये बन-, बनता 5, तब आसान हो जाता आपके लिए शायद, ऐसे कर लो अगर करना है तो, है ना। Then also you will get वही वैल्यू। सिंप्लीफाई कर देता हूँ आपको। ये वैल्यू अगर आपके सामने है तो आप कहोगे इसको ऐसे कि ये वैल्यू है मेरा बत्तीस बटे अस्सी प्लस तीन बटे अस्सी, बत्तीस बटे अस्सी कितना हो गया चालीस परसेंट, तीन बटे अस्सी आपको पता है तीन बटे आठ क्या होता है सैंतीस दशमलव पाँच परसेंट, तो ये हो गया आपका three point seven five percent. इनको जोड़ दिया तो आपका हो गया forty three point seven five percent. अगर आपको एग्जैक्ट निकालना है तो इसकी ज़रूरत है नहीं, राइट। आंसर क्या हो गया डी। सो हमने तेरह दिसंबर यानी 13 दिसंबर का Shift 1 भी खत्म कर दिया आपके लिए। सो अब हमारा 13 दिसंबर का एक और पेपर बाकी है Shift 2, वो भी करके ख़त्म करेंगे ताकि आपका CPO पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए। फिर आप जो कहोगे वो मैं करवाऊंगा, राइट। बट CPO का पेपर आपके exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी का पेपर है तो सिमिलैरिटीज़ रहती हैं। लास्ट ईयर भी हमने देखा है कई सारे questions तो एज it is repeat होते हैं, क्लियर। तो अगर आप इन पेपर्स के सॉल्यूशंस को अच्छे से करके जाओगे देन कई सारे questions ऐसे मिलेंगे जो आपको लगेगा यार ये तो देखा हुआ है, ठीक है, इस तरह का टाइप हमने देखा हुआ है, इस तरह का क्वेश्चन हमने देखा हुआ है। और जो अप्रोचेज मैं आपको सिखा रहा हूँ इनसे ये क्वेश्चन आप थोड़ा जल्दी निकाल पाओगे। वैसे तो आपको शायद टाइम लगेगा, पर ये अप्रोचेज अगर ध्यान देंगे, डीआई के क्वेश्चन में कुछ ऐसा आया, अप्रॉक्सीमेट कर पाओगे, परसेंटेज जल्दी निकाल पाओगे, सब कुछ जल्दी जल्दी होगा, ठीक है। तो thank you all so much. तीन चार दिन क्लासेस डिस्टर्ब थी क्योंकि हमारा स्टूडियो थोड़ा चेंज हो रहा था, अभी भी स्टूडियो पूरा फिक्स नहीं हो पाया। आपने देखा होगा कई लोग करें कि आपका चेहरा दिखाई नहीं दे रहा है, लाइट्स नहीं आ रही है, क्योंकि अभी सब कुछ बाकी है, अभी साउंड प्रूफिंग होना बाकी रह गया है ठीक से।
लाइटिंग का काम भी बाकी है, बट स्टिल हम लोगों ने कहा कि क्लास आपकी अब नहीं रोक सकते हैं। तीन दिन हमने वेट किया पर स्टूडियो हमारा हो नहीं पाया। सो कोई नहीं, क्लासेस चलती रहेंगी, कुछ दिन एक दो दिन आप ऐसे मैनेज कर लो, है ना। हमारा चेहरा सही से ना भी दिखे तो फ़र्क नहीं पड़ता, बोर्ड सही से दिख रहा है ना, बोर्ड दिख रहा है, क्वेश्चन दिख रहे हैं, बस वही करना है, वही इंपॉर्टेंट है। हम इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, बोर्ड इंपॉर्टेंट है, टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, वो दिख रहा है। तो कल फिर से करेंगे, Shift 2 का पेपर करवाता हूँ, जो भी इंपॉर्टेंट है रिवीजन के लिए वो करवा दूँ। कई लोग कह रहे हैं नंबर सिस्टम खत्म हो गया, बिल्कुल नहीं हुआ है, बट नंबर सिस्टम को मैं अभी थियरी नहीं करा रहा हूँ बिकॉज अभी जो टाइम है वो आपके रिवीजन का है, तो मैं थोड़ा बहुत रिवीजन भी कराऊंगा अभी आपका, राइट। कुछ topics हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, ज्योमेट्री है, let's say whatever it is, उनका रिवीजन करा दूंगा। नंबर सिस्टम को हम लोग आपके प्रीलिम्स के तुरंत बाद रिज्यूम करेंगे, आपको ज्योमेट्री भी पढ़ाऊंगा, सब कुछ पढ़ाऊंगा, बस बने रहिए साथ में। चैनल को फॉलो करिए, लोगों को बोलिए कि इस चैनल को फॉलो करें। मैथमेटिक्स की आपकी जो समस्या है वो सारी कुछ हम इस चैनल पे ख़त्म करेंगे, है ना। तो thank you so much, see you tomorrow, bye bye, thank you.